जय हिंद साथियों, VIDYAPEETH STUDY POINT में आप सबका स्वागत है। अभी हम जो gyan bindu का पब्लिकेशन से बुक आया है bihar daroga का प्रीवियस ईयर और साथ में ही इसका डिस्कशन जो कि बहुत ही डीपली दिया हुआ है, तो इसका ही सेट नंबर हम नौ देखेंगे। इससे पहले सेट आठ तक जो है कंप्लीट कर चुके हैं, तो उसका वीडियो अपलोड कर दिए हैं, तो आप जाके हमारे प्लेलिस्ट में सारा वीडियो देख सकते हैं। ये देखेंगे तो बिहार पुलिस अवर निरीक्षक दरोगा नियुक्ति प्रारंभ परीक्षा हल प्रश्न पत्र जो कि छब्बीस बारह दो हज़ार इक्कीस के प्रथम पाली में हुआ था, और इसका पीडीएफ भी हम टेलीग्राम पर अपलोड कर देते हैं, तो वहां से जाके आप इसको रीड कर सकते हैं। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, किस दशक को United Nation decade of healthy ageing घोषित किया गया था? तो ये जो किया गया था वर्ष दो हज़ार इक्कीस से दो हज़ार तीस तक के लिए। दो हज़ार इक्कीस से तीस तक के लिए United Nation decade of healthy ageing घोषित किया गया है। अंतर्राष्ट्रीय दशक में देखेंगे तो जो जो हुआ था, जैसे दो हज़ार बाईस से दो हज़ार बत्तीस में हुआ था, यह आपका स्वदेशी भाषाओं का अंतर्राष्ट्रीय दशक था। दो हज़ार इक्कीस से तीस तक सड़क सुरक्षा के लिए कार्रवाई का दूसरा दशक था। वहीं दो हज़ार इक्कीस से तीस तक देखेंगे तो स्वस्थ उम्र बढ़ाने का संयुक्त राष्ट्र दशक रहा है। और दो हज़ार इक्कीस से तीस में ही देखेंगे पारिस्थितिकी तंत्र की बहाली पर संयुक्त राष्ट्र दशक है। दो हज़ार इक्कीस से तीस में ही सतत विकास के लिए संयुक्त राष्ट्र महासागर ज्ञान का दशक रहा है। वहीं देखेंगे तो उन्नीस से अट्ठाईस तक तो Nelson Mandela decade of peace रहा है। वहीं देखेंगे तो दो हज़ार अठारह से दो हज़ार अट्ठाईस तक कार्रवाई के लिए अंतर्राष्ट्रीय दशक सतत विकास के लिए जल है। दो हज़ार अठारह से सत्ताईस तक गरीबी उन्मूलन के लिए संयुक्त राष्ट्र का तीसरा दशक है। वहीं दो हज़ार सोलह से पच्चीस तक देखेंगे तो पोशाक पर कार्रवाई का संयुक्त राष्ट्र का दशक है। वहीं दो हज़ार सोलह से पच्चीस तक का अफ्रीका के लिए तीसरी औद्योगिक विकास का दशक है। दो हज़ार पंद्रह से चौबीस तक के लिए अफ्रीकी मूल के लोगों के लिए अंतर्राष्ट्रीय दशक रहा है। वहीं देखेंगे दो हज़ार चौदह से चौबीस के लिए सभी के लिए ऊर्ज, सतत ऊर्जा का संयुक्त राष्ट्र दशक है। संयुक्त राष्ट्र द्वारा घोषित अंतर्राष्ट्रीय वर्ष देखेंगे दो हज़ार चौबीस जो कि कैमलिड्स ऑफ अंतर कैमलिड्स का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष रहा। वहीं दो हज़ार तेईस का देखेंगे तो बाजरा का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष, और दो हज़ार बाईस में देखेंगे तो कौन कौन सा रहा है, तो ये देखिए सतत पर्वतीय विकास का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष, सतत विकास के लिए बुनियादी विज्ञान और अंतर्राष्ट्रीय वर्ष, वहीं कांच अंतर्राष्ट्रीय वर्ष, कारीगर मत्स्य पालन का और जलीय कृषि का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष रहा है। दूसरा नंबर क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित सुल्तानों में से कौन सा जो है लख बख्श के नाम से भी जाना जाता था? तो ये आपको लाखों का दान करता था कुतुबुद्दीन ऐबक, और इसके द्वारा ही आपका ये लख बख्श का उपाधि धारण किया गया था। तो यहाँ पे इसका आंसर जो है सी हो जाएगा, जिसका कार्यकाल देखेंगे तो बारह सौ छह से बारह सौ दस तक ईस्वी तक रहता है।
तेरहवीं शताब्दी के शुरुआत में तुर्कों द्वारा भारत में स्थापित प्रथम साम्राज्य गुलाम वंश था। गुलाम वंश की स्थापना कुतुबुद्दीन ऐबक के, के द्वारा किया गया, जो आपका मोहम्मद गोरी का गुलाम था। कुतुबुद्दीन ऐबक एक वीर एवं उदार हृदय वाला सुल्तान था। वह लाखों में दान करता था। अपनी असीम उदारता के कारण उसे लाख बख्श कहा जाता था। इतिहासकार मिन्हाज ने ऐबक को हातिम द्वितीय की भी उपाधि दिया था। वहीं ऐबक ने हसन निजाम और फक्र मुदवीर जैसे विद्वानों को संरक्षण दिया तथा प्रसिद्ध सूफी संत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी के नाम पर जो है दिल्ली में कुतुब मीनार की नींव रखी, जिसे इल्तुतमिश ने पूरा करवाया था। नेक्स्ट देखेंगे, उसने दिल्ली में कुतुब उल इस्लाम तथा अजमेर में स्थित अढ़ाई दिन की झोपड़ा नामक मस्जिद का निर्माण भी करवाया। सन 1210 में ईस्वी में जो है चौगान पोलो खेलते समय घोड़े के गिरने से उनका जो है मृत्यु हो जाता है। कुतुबुद्दीन का जो दफनाया गया था ये आपको लाहौर में दफनाया गया था। इसके बाद जो आता है शमसुद्दीन जो है इल्तुतमिश आता है। इल्तुतमिश ने 1210 ईस्वी में आराम शाह को पराजित किया और स्वयं को सुल्तान का उपाधि बना धारण कर लिया। तो आराम शाह जो है ये आपका कुतुबुद्दीन ऐबक का बेटा रहता है, जिसको जो है इल्तुतमिश जो है परास्त करके या हरा हरा करके जो है दिल्ली सल्तनत के पर बैठता है गुलाम वंश का। तो इसीलिए से जो है वास्तविक संस्थापक भी कहेगा तो इल्तुतमिश को ही माना जाता है। इसे भारत में मुस्लिम संप्रभुत्व का वास्तविक संस्थापक भी माना जाता है। इल्तुतमिश पहला तुर्क सुल्तान था जिसने शुद्ध अरबी सिक्के भी चलाया था। इसने जो है तुर्कान ए चहलगान की प्रथा तथा इक्ता प्रणाली चलाया और दिल्ली के अमीरों का जो है दमन भी किया था। मंगोल आक्रमणकारी चंगेज खान ने भारत पर 1221 ईस्वी में इल्तुतमिश के शासनकाल में ही आक्रमण किया था। इल्तुतमिश की मृत्यु जो है 1236 ईस्वी में हो जाता है और उसके बाद गयासुद्दीन बलबन बलबन नौरोज उत्सव, सिजदा एवं पैवस। सिजदा का अर्थ होता है झुक कर सुल्तान को नमस्कार करना और पैवस का अर्थ होता है सुल्तान के पैरों को चूमना। प्रथा राज्यत्व सिद्धांत पर आरंभ किया था। इसने तुर्कान ए चेहलगान की प्रथा को जो है समाप्त कर दिया। बलबन का दरबारी कवि जो था वो फारसी अमीर खुसरो एवं अमीर हसन थे। बलबन की मृत्यु बारह सौ सतासी ईस्वी में हो गया था। गुलाम वंश का अंतिम शाखा शासक जो देखेंगे तो था शमसुद्दीन कैमुर्स। उसके बाद आता है फिरोज शाह। फिरोज शाह तुगलक जो है तेरह सौ इक्यावन से तेरह सौ अट्ठासी ईस्वी तक रहता है। फिरोज शाह तुगलक ब्राह्मणों पर जो है जजिया कर लगाने वाला पहला मुस्लिम शासक था। इसने हर सर्व नामक सिंचाई कर लगाया था। फिरोज तुगलक की मृत्यु जो है तेरह सौ अट्ठासी ईस्वी में हो गया था। यही पूछा जाता है फिरोज शाह तुगलक के द्वारा जो है आपका नहरों का जाल बिछा दिया गया था फिरोज शाह तुगलक के द्वारा। लेकिन पूछे जो सबसे पहले नहर का जो स्थापना था, नहरों का जो निर्माण था वो किसके द्वारा किया गया था, तो ये आपको गयासुद्दीन तुगलक के द्वारा किया गया था, जो तुगलक वंश का संस्थापक था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किम्बरले हीरा खनन केंद्र जो है वो किस देश में स्थित है? तो ये देखेंगे दक्षिण अफ्रीका में है, जो हीरा के लिए आपका प्रसिद्ध है। किम्बरले हीरा खनन केंद्र जो है दक्षिण अफ्रीका में स्थित है। दक्षिण अफ्रीका का पोस्ट मार्बुर्ग और उसका समीपवर्ती क्षेत्र मैग्नीज खनन के लिए जो है प्रमुख उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। अफ्रीका में सर्वाधिक तांबा उत्पादन देश देखेंगे डी आर कांगो है। संसार की सबसे बड़ी सोने की खान पीटर्सबर्ग इसे कहते हैं, पिटवा वाट्स दिया है रेड, जो दक्षिण अफ्रीका में स्थित है। दक्षिण अफ्रीका का जोहान्सबर्ग शहर जो है वो सोने की मंडी के नाम से जाना जाता है। हीरा का सबसे बड़ा उत्पादन देश जो है ये आपका रूस है। क्षेत्रफल की दृष्टि से ओरापा या बोत्सवाना जो कि विश्व का सबसे बड़ी हीरा का खान है। थोरियम का सर्वाधिक भंडार भारत में पाया जाता है और ये भारत में भी कभी कभी राज्य पूछ लेता है, तो याद रखिएगा केरल में, केरल में मालाबार तट पे सबसे ज़्यादा थोरियम का खान पाया जाता है। नेक्स्ट याद रख, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार में इनाम कितने दिए जाते हैं? तो जिस समय जो देखेंगे ना तो ये दिया था उसमें पच्चीस लाख था, ठीक है। राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार के नाम जो है पच्चीस लाख रुपया है। राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार की राशि साढ़े सात लाख रुपये की पिछली राशि से बढ़ाकर पच्चीस लाख रुपया कर दिया गया है। अर्जुन पुरस्कार देखेंगे तो पाँच लाख से बढ़ाकर पंद्रह लाख रुपया कर दिया है। द्रोणाचार्य लाइफ टाइम पुरस्कार प्राप्त करने वाले जिन्हें पहले पाँच लाख रुपये दिए जाते थे, अब नगद पुरस्कार के रूप में पंद्रह लाख रुपये दिए जाएंगे। जबकि द्रोणाचार्य रेगुलर को प्रति पुरस्कार पाँच लाख रुपये के बजाय अब दस लाख रुपया दिया जाएगा। ध्यानचंद पुरस्कार देखेंगे विजेता को पाँच लाख रुपये के बजाय दस लाख रुपया दिया जाएगा। राजीव गांधी खेल रत्न जो है दो हज़ार इक्कीस में इसका जो नाम बदलकर मेजर ध्यान चंद्र खेल रत्न पुरस्कार कर दिया गया है। इसकी स्थापना जो है उन्नीस सौ इक्यानवे से बिरानवे में की गई थी। वर्ष दो हज़ार बाईस में मेजर ध्यानचंद पुरस्कार के विजेता जो रहा था वो रहा था शरत कमल जो अचंता, ये आपका टेबल टेनिस से जो है खिलाड़ी है। तो ये चीज़ याद रखिएगा क्योंकि इससे क्वेश्चन बनने की आशंका है। नेक्स्ट आता है पाँच नंबर क्वेश्चन, 2021 में पद्मश्री पुरस्कार प्राप्त करने वाला कौन था? तो 2021 में जो पद्मश्री पुरस्कार प्राप्त किया था इसमें से पी अनीता था, तो यहाँ पे इसका आंसर ए हो जाएगा, ठीक है। और 2021 में पद्मश्री जो है 102 आदमी को मिला है, जिसमें प्रमुख देखेंगे तो पी अनंता खेल तमिलनाडु से है, डॉक्टर दिलीप कुमार सिंह चिकित्सा बिहार से है, मधुला सिंह देखेंगे मरणोपरांत साहित्य व शिक्षा बिहार की है, दुलारी देवी कला जो कि बिहार से संबंधित है। छः नंबर क्वेश्चन देखेंगे, लूसी ब्रांच का संबंध निम्नलिखित में से किस खेल से है? तो ये आपका फुटबॉल से है। लूसी ब्रांच का संबंध फुटबॉल खेल से है। सात नंबर क्वेश्चन देखेंगे, यदि किसी अपवर्ती प्रतिरोध के सिरे के बीच विभवांतर आधा कर दिया जाए तो विद्युत शक्ति का मान हो जाएगा। तो विद्युत शक्ति का मान जो है ये आपका एक चौथाई रह जाएगा।
ठीक है, विद्युत शक्ति देखते हैं। विद्युत शक्ति विद्युत परिपथ में ऊर्जा के क्षय होने की दर को शक्ति कहते हैं। इसका ऐसा मात्रक जो होता है ये वाट होता है। प्रतिरोध देखेंगे, इसे इंग्लिश में रेजिस्टेंस कहते हैं। किसी चालक में विद्युत धारा के प्रवाहित होने पर चालक के परमाणुओं तथा अन्य कारकों द्वारा उत्पन्न किए गए व्यवधान को ही चालक का प्रतिरोध कहते हैं और इसका ऐसा मात्रक जो होता है ये आपका ओम होता है। ठीक है, नोट देखेंगे, मानव शरीर शुष्क के विद्युत प्रतिरोध के परिणाम की कोटि जो होता है ये आपका दस पावर सिक्स ओम होती है तथा मानव शरीर नम का विद्युत प्रतिरोध का मात्रक ये आपका परिमाप जो होता है ये आपका दस के पावर दो ओम होता है। विभवांतर देखेंगे तो एक कूलम धनावेश को विद्युत क्षेत्र में एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में किए गए कार्य उन बिंदुओं के मध्य विभवांतर कहते हैं। इसका मात्रक वोल्ट होता है, यह एक अदिश राशि होता है। नेक्स्ट आता है तसोकर वेटलैंड आर्द्रभूमि भारत के किस क्षेत्र में स्थित है? तो ये आपका लद्दाख क्षेत्र में जो है तसोकर वेटलैंड है। तसोकर का अर्थ होता है सफ़ेद झील। हाल ही में भारत लद्दाख के तसोकर आर्द्र क्षेत्र को बयालीसवें रामसर स्थल के रूप में शामिल किया गया। इसे यह दर्जा आर्द्र भूमियों पर अंतर्राष्ट्रीय रामसर कन्वेंशन द्वारा प्रदान किया गया है। नेक्स्ट आता है नॉर्मल क्वेश्चन, रानी रामपाल एक प्रतिष्ठित खेल प्रतिभा किस खेल से संबंधित है? तो ये आपका हॉकी खेल से रानी रामपाल संबंधित है। ठीक है, ये देखेंगे तो यह 2010 के हॉकी विश्व कप में भाग लेने वाले भारतीय हॉकी टीम के सबसे कम उम्र पंद्रह वर्ष की खिलाड़ी थी। खिलाड़ी देखते हैं और उससे खेल संबंधित देख लेते हैं, ये कभी कभी आता है। जैसे रवि कुमार दहिया सोनीपत हरियाणा के रहने वाले हैं और ये कुश्ती खिलाड़ी खिलाड़ी हैं। साक्षी मलिक देखेंगे तो रोहतक हरियाणा की है, पहलवान है। सानिया मिर्जा मुंबई महाराष्ट्र की रहने वाली है और टेनिस खिलाड़ी है। पीटी उषा ये देखेंगे तो कोझिकोडे केरल की रहने वाली है और धावक है। मैरी कॉम इम्फाल मणिपुर के रहने वाली है, ये आपका मुक्केबाज है। श्रेयसा सिंह देखेंगे जम्मू बिहार की है और ये निशानेबाज है। ठीक है, वाईचुंग भूटिया देखेंगे तो टीन कीतम सिक्किम के रहने वाली है और ये एक फुटबॉलर है। नेक्स्ट क्वेश्चन दस नंबर आते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ पर लिख दीजिए पहले ही पीलिया दिया हुआ है। पीलिया पीलिया जो होता है रुधिर में पैदा होने वाले सूक्ष्म जीवों को फंसाकर रुधिर निस्पंदन या फिल्टर के रूप में काम आता है, तो पीलिया हो जाएगा। पीलिया देखेंगे यह सबसे बड़ी लसिका ग्रंथि होती है। यह सेम के आकार के बड़ा अंग है। इसका मुख्य रूप से लसिका लसिकाणु से भक्षकाणु होते हैं। पीलिया में लाल रक्त कणिकाओं का बड़ा भंडार होता है। पीलिया को आरबीसी का कब्रगाह भी कहा जाता है। लसिका ग्रंथि देखेंगे तो लसिका ग्रंथि छोटे ठोस रचना होती है जो लसिका तंत्र पर भिन्न भिन्न स्थलों पर स्थित है, जो सूक्ष्म जीव या दूसरे प्रतिजन लसिका और ऊतक तरल में आ जाते हैं। लसिका ग्रंथियां उन्हें फंसा लेती है। लसिका ग्रंथियां में फंसे प्रतिजन वहां मौजूद लसिकाणुओं के संकरणीय और प्रतिरक्षा अनुक्रियाओं के लिए उत्तरदायी होता है। उसके बाद जो आता है थाइमस। थाइमस या अस्थि मज्जा या बोन मैरो देखेंगे। थाइमस और अस्थि मज्जा ऐसे प्राथमिक लसिका अंग हैं, लसिकाम अंग हैं जहां अपरिपक्व लसिकाणु प्रतिजन संवेदनशील लसिकाणु में विभेद होते हैं। परिपक्व के बाद लसिकाणु पीलिया, लसिका ग्रंथि, टांसिलो, क्षुद्रांत के पेरोपेचो देखेंगे पेरिसेकिया या अपेंडिक्स जैसे द्वितीयक अंगों में चले जाते हैं। द्वितीयक लसिकाम अंग ऐसे स्थान है जहां पे लसिकाणु के प्रतिजन के साथ पारस्परिक क्रिया होती है, जो बाद में प्रचुर संख्या में उत्पन्न होने प्रभावी कोशिकाएं बन जाती है। इसके बाद जो दिया है यकृत या लीवर के बारे में, यह मानव शरीर का सबसे बड़ी ग्रंथि होती है। इसका वजन देखेंगे तो डेढ़ से दो केजी के मध्य होता है। यह उदर गुहा के ऊपर भाग में दाहिनी ओर स्थित होती है। यकृत कार्बोहाइड्रेट उपापचय के अंतर्गत ग्लाइकोजन का निर्माण एवं संचय करता है। अमोनिया एक विषैली पदार्थ है जो यकृत यूरिया में बदल देता है। यकृत जो होता है प्रोटीन के अधिक मात्रा में कार्बोहाइड्रेट में परिवर्तन कर देता है। नेक्स्ट आता है ग्यारह नंबर क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी किरण जो है धन आवेशित कण से युक्त है? तो ये हो जाएगा अल्फा किरण, ठीक है। अल्फा किरणें धनाश्रित करने होते हैं। और गामा किरणें देखेंगे तो गामा किरणें की खोज जो है हेनरी बेकुरल के द्वारा किया गया है। इसकी भेदन क्षमता जो होती है सबसे अधिक होती है। उपयोग देखेंगे तो नाभिकीय अभिक्रिया तथा कृत्रिम रेडियोधर्मी में किया जाता है। एक्स किरणें देखेंगे तो खोज इसका विलियम रोजंटन के द्वारा किया गया था। भौतिक में पहले नोबेल पुरस्कार जो है किनको मिला था? विलियम रोजंटन को मिला था उन्नीस सौ एक में। उपयोग देखेंगे चिकित्सा तथा औद्योगिक क्षेत्र में एक्स किरणें का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट आता है बीटा किरणें। बीटा किरणें की जो खोज है ये आपका रदरफोर्ड के द्वारा किया गया और उपयोग इसका चुंबकीय क्षेत्र तथा विद्युत क्षेत्र दोनों के द्वारा विपेक्षित हो जाते हैं। बीटा देखेंगे तो किरणें का ऋणात्मक अवशेष होता है। बीटा किरणें इलेक्ट्रॉन के बराबर, अर्थात इसका जो होता है देखेंगे कितना बराबर, तो माइनस वन पॉइंट सिक्स गुने ten to the power minus उन्नीस कूलम इलेक्ट्रॉन के बराबर आवेश होता है। वहीं अल्फा किरणें देखेंगे तो अल्फा किरणें पर आवेश प्रोटॉन के दो गुना अर्थात दो गुने प्लस वन पॉइंट सिक्स गुने ten to the power minus nineteen coulomb के बराबर होता है। गामा किरणें की उदासीन होती है, इस पर कोई आवेश नहीं होता है। नेक्स्ट बारह नंबर क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से किस कैल्शियम यौगिक का उपयोग जो है दंतमंजन टूथपेस्ट में एक हल्के अपघर्षण के रूप में किया जाता है? तो ये जो किया जाता है कैल्शियम कार्बोनेट का, तो यहाँ पे इसका आंसर सी हो जाएगा। का उपयोग है दंतमंजन टूथपेस्ट के हल्के किया जाता है। यहाँ देखेंगे इसका उपयोग जो है चूना पत्थर बनाने में, टूथपेस्ट बनाने में, दंतमंजन बनाने में, सीमेंट उद्योग में किया जाता है। कैल्शियम कार्बोनेट का।
सी ए ओ देखेंगे तो कैल्शियम जो ऑक्साइड होता है इसे बिना बुझा हुआ चूना कहते हैं। ये देखिए हर एक एग्जाम में आता है, सी ए ओ होता है, तो ये जो है आप याद कर लीजिएगा सी ए ओ। और सी ए सी एल देखेंगे तो ये कैल्शियम क्लोराइड है। सी ए ओ एच टू देखेंगे तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जिसे हम बुझा हुआ चूना भी कहते हैं। तो एक तो होता है बिना बुझा हुआ चूना या एक होता है बुझा हुआ चूना। तो बिना बुझा हुआ चूना में याद रखिएगा सी ए ओ होता है ये फार्मूला, और बुझा हुआ चूना का क्या होता है सी ए ओ एच टू जो होता है ये आपका कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जिसे हम बुझा चूना बुझा हुआ चूना कहते हैं। अब देखेंगे तो इसका जो है रीजनिंग का क्वेश्चन दिया है, इसको मिलान करेंगे तो इसका जो आंसर आएगा ये आएगा ओ पंद्रह आएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन चौदह नंबर देखेंगे, अम्लीय वर्षा के लिए निम्नलिखित में से कौन सी गैस जो है जिम्मेदार है? तो ये रखेंगे तो सल्फर डाइऑक्साइड जो है ये आपका जिम्मेवार हो जाएगा। अम्लीय वर्षा मुख्य कारण सल्फर डाइऑक्साइड तथा नाइट्रोजन ऑक्साइड जैसे गैस वायुमंडल में उपस्थित जलवाष्प से अभिक्रिया करके सल्फ्यूरिक अम्ल तथा नाइट्रिक अम्ल बनाती है। ये वर्षा जल को अम्लीय बनाकर वर्षा के साथ पृथ्वी पर बरसती है और इसे ही हम अम्ल वर्षा कहते हैं। सल्फर डाइऑक्साइड देखेंगे तो सल्फर डाइऑक्साइड वायु प्रदूषण का द्वितीय सर्वाधिक महत्वपूर्ण प्रदूषक है। वायुमंडल के समस्त वायु प्रदूषक में सबसे जो सकल भार का लगभग जो है ये बीस प्रतिशत भाग जो है एस ओ टू का है। मानव शरीर पर प्रभाव देखेंगे तो आंख में जलन, दमा, खांसी, फेफड़ों का रोग तथा सिर में दर्द, चक्कर आना, सांस लेने में कठिनाई जैसी परेशानियां बढ़ जाती है। एस ओ टू देखेंगे तो वायुमंडल का प्रभाव जो होता है एस ओ टू की उच्च सांद्रता फूलों की कलियों में कालापन उत्पन्न करती है, जिससे जो है ये पौधे शीघ्र ही गिर जाते हैं। एस ओ टू के कारण ही देखेंगे तो औद्योगिक क्षेत्र में विषाक्तता, धूम्र कोहरे का निर्माण हो जाता है। वायुमंडल में उत्सर्जन एस ओ टू गैस वातावरण की नमी को अवशोषित करके सल्फ्यूरिक अम्ल बनाती है। यही सल्फ्यूरिक अम्ल जो है वर्षा के साथ धरातल पर गिरती है तो उसे अम्ल वर्षा कहते हैं। इसके कारण किसी फसलों, वन, जलचर जीवन, भवनों में संक्षारण लग संक्षारण जो है लगना तथा मिट्टियों में होने वाली जीवीय प्रक्रियाओं का अवयव जो है अवयव अवनयन हो जाता है। नेक्स्ट आता है कार्बन मोनोऑक्साइड। यह जल में अघुलनशील, गंधहीन, स्वादहीन, रंगहीन एवं हवा से भरा गैस है। यह एक प्रबल अपचायी है। यह क्षारीय धातु और क्षारीय मृदा धातु, एल्युमिनियम तथा कुछ संक्रमण तत्वों के ऑक्साइड के अतिरिक्त अन्य तत्वों के ऑक्साइड को अपचयित कर देता है। कार्बन मोनोऑक्साइड के इस गुण का प्रयोग है विभिन्न धातुओं के ऑक्साइड अयस्क से धातु निष्कर्षण होता है, ठीक है। नेक्स्ट नेक्स्ट देखेंगे, नेक्स्ट का रहा है कार्बन मोनोऑक्साइड जो होता है वह देखेंगे तो ट्रिपल बॉन्ड के साथ यहाँ पे सी और ओ का जुड़ होता है। अणुओं में कार्बन अणुओं में कार्बन तथा ऑक्सीजन के मध्य एक अल्फा तथा दो जो होता है गामा बंद होता है।
नेक्स्ट आता है कार्बन मोनोऑक्साइड की अत्यंत विषैली प्रकृति हीमोग्लोबिन के साथ एक संकुलन बनाने की इसकी योग्यता के कारण होती है, जो ऑक्सीजन हीमोग्लोबिन संकुल से 300 गुना अधिक अस्थायी होती है। यह लाल रक्त कणिकाओं में उपस्थित हीमोग्लोबिन को शरीर में ऑक्सीजन प्रवाह से रोकती है, अतः इसका परिणाम जो है मृत्यु के रूप में होता है। नेक्स्ट आता है कार्बन मोनोऑक्साइड मनुष्य के मस्तिष्क को प्रभावित करता है। वाहन अधिक मात्रा में carbon monoxide, carbon dioxide, nitrogen dioxide तथा धुआं उत्पन्न करते हैं। पेट्रोल तथा डीजल जैसे ईंधनों के अपूर्ण दहन से कार्बन मोनोऑक्साइड उत्पन्न होती है। यह एक विषैली गैस है। यह रुधिर में ऑक्सीजन वाहक क्षमता को घटा देती है। नेक्स्ट आता है मीथेन। मीथेन का फार्मूला जो देखिएगा तो ये होता है C H four. Methane gas पृथ्वी के वायुमंडल में कम मात्रा में पाई जाती है। यह सबसे सरल हाइड्रोकार्बन है जिसमें एक कार्बन परमाणु और चार हाइड्रोजन परमाणु शामिल होते हैं। मीथेन एक शक्तिशाली ग्रीन हाउस गैस है। यह एक जो है ज्वलनशील गैस होते हैं जिसे पूरे विश्व में ईंधन के रूप में उपयोग में लाया जाता है। इसका निर्माण कार्बन पदार्थ के कार्बनिक पदार्थ के टूटने या क्षय होने से होता है। इसे आर्द्र भूमियों, मवेशियों, धान की खेती जैसे प्राकृतिक और कृत्रिम माध्यमों द्वारा वातावरण में उत्सर्जित किया जाता है। नेक्स्ट आता है अमोनिया। एन एच थ्री का उपयोग घरेलू प्रशीतक में जो है प्रति परिशीतक के रूप में किया जाता है, आंसू गैस के रूप में किया जाता है, अमोनिया के लवण बनाने में किया जाता है, बर्फ बनाने में, यूरिया, अमोनिया, सल्फेट आदि उर्वरक बनाने में भी किया जाता है। नाइट्रिक अम्ल के निर्माण में होता है, सोडियम कार्बोनेट एवं सोडियम बाइकार्बोनेट के निर्माण में, विस्फोटक बनाने में और कृत्रिम रेशा बनाने में जो है अमोनिया गैस का प्रयोग किया जाता है। वायु प्रदूषक के मुख्य स्रोत और उत्पन्न प्रदूषण गैस देखेंगे तो जीवाश्म ईंधन जो कोयला खनिज से होता है, इससे कार्बन मोनोऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड होता है, ठीक है। वहीं देखेंगे एरोसेल कैन और रेफ्रिजरेशन में क्लोरोफ्लोरोकार्बन सी एफ सी का जो है उत्सर्जन होता है। सल्फर युक्त जीवाश्म ईंधन में देखेंगे तो sulphur dioxide, sulphur sulphur oxide, वहीं देखेंगे तो एच टू एस और H two S O four होता है। जेट विमान के ईंधन एवं रासायनिक उर्वरक में एन ओ टू, एन ओ और एन ओ थ्री होता है। सूती वस्त्र व्यंजक में क्लोरीन होता है। वहीं ग्लिसरॉल या तेल के ताप द्वारा वियोजन में जो होता है अल्डेहाइड होता है। धान की खेती जुगाली करने वाले मवेशियों के हवा छोड़ने से जो है ये आपका मीथेन गैस का स्रावन होता है या निकलता है। नेक्स्ट मैथ का क्वेश्चन हम देखेंगे तो यदि हम इसको मल्टीपल करेंगे या इसको सॉल्व करेंगे तो इसका आंसर जो आएगा ये आएगा आपको ट्वेंटी थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, औरंगजेब की मृत्यु के समय मराठा साम्राज्य का नेतृत्व किसके पास था? तो ये आपका ताराबाई के पास था, तो इसका आंसर डी हो जाएगा।
देखेंगे तो औरंगजेब की मृत्यु 1707 ईस्वी में मराठा साम्राज्य का नेतृत्व ताराबाई के पास था। शिवाजी के उत्तराधिकारी संभाजी ने उज्जैन के हिंद एवं संस्कृत के विद्वान कवि कलश को अपना सलाहकार नियुक्त किया। संभाजी ने विद्रोह मुगल शाहजादा मोहम्मद अकबर औरंगजेब का पुत्र को संरक्षण दिया। सोलह सौ नवासी में मुगल सेनापति मुकर्रब खान ने जो है देखेंगे तो संगमेश्वर में छिपे हुए संभाजी एवं कवि कलश को गिरफ्तार कर लिया और उनकी हत्या करने के बाद जो है खाल में भूसा भर दिया था। नेक्स्ट आता है संभाजी का उत्तराधिकारी राजा राम हुआ, जो कि सोलह सौ नवासी से सत्रह सौ ईस्वी तक हुआ था। नेक्स्ट आता है राजा राम ने सतारा को अपनी राजधानी बनाया। राजा राम की मृत्यु सत्रह सौ ईस्वी के बाद उनकी विधवा पत्नी ताराबाई ने अपने चार वर्षीय पुत्र को शिवाजी द्वितीय के नाम से गद्दी पर बैठाकर स्वयं संरक्षिका बन गई। सत्रह सौ सात ईस्वी में खेरा का युद्ध में शाहू ने शिवाजी द्वितीय ताराबाई को पराजित किया। शाहू का कार्यकाल देखेंगे तो सत्रह सौ सात से सत्रह सौ उनचास हुआ। शिवाजी के पिता शाहजी भोसले एवं माता जो थी वो आपका जीजाबाई थी। नेक्स्ट आता है निम्नलिखित में से सही कालक्रम अनुसार इसको सजाना है। तो देखेंगे द्वितीय गोलमेज सम्मेलन, तो द्वितीय गोलमेज सम्मेलन इस तरह से इसको सजाएंगे, ये आपका इसका आंसर बी हो जाएगा। देखेंगे तो भारत के राष्ट्रीय कांग्रेस का स्थापना जो है सबसे पहले देख लेते हैं, ये आपको 12 दिसंबर अठारह सौ पचासी को हुआ था। तो यहाँ देखेंगे 12 दिसंबर अठारह सौ पचासी, ठीक है, तो इसका लगा लीजिएगा। नेक्स्ट जो देखेंगे तो नेक्स्ट आता है साइमन रिपोर्ट। साइमन रिपोर्ट जो है 3 फरवरी उन्नीस सौ अट्ठाईस को आया था साइमन रिपोर्ट। उसके बाद देखेंगे उसके बाद दिया है द्वितीय गोलमेज सम्मेलन, जो कि आपको 7 सितंबर उन्नीस सौ इकतीस को हुआ था। और भारत छोड़ो आंदोलन जो है इस तरह 9 अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को हुआ था। इस तरह से इसका आंसर बी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट आता है कोटैप्सी पर्वतीय चोटी किस देश में स्थित है? तो ये आपका इक्वाडोर में है। कोटैप्सी एक तरह का ज्वालामुखी भी है जो कि आपको इक्वाडोर में स्थित है। कोटैप्सी पर्वत चोटी इक्वाडोर में स्थित है। जैसे पर्वतीय चोटी और देश का नाम देख लेते हैं तो विसुवियस ये ज्वालामुखी से निर्मित आपका पर्वत होगा, ठीक है। तो विसुवियस जो होता है ये आपका इटली में है। किलिमंजारो दक्षिण अफ्रीका में है। माउंट रेनियर ये संयुक्त राज्य अमेरिका में है। फ्यूजीनामा ये आपका जापान में है। एकांकागुआ चिली में है। एटलस देखेंगे तो ये अफ्रीका में है। ग्रेट डिवाइडिंग रेंज ऑस्ट्रेलिया में है। रॉकीज पर्वत देखेंगे तो उत्तरी अमेरिका में है। और एंडीज पर्वत जो होता है ये आपका दक्षिणी अमेरिका में है। नेक्स्ट आता है किस परमाणु के तीसरे कक्ष में इलेक्ट्रॉन को कोणीय संवेग है? तो कोणीय संवेग जो होगा ये आपका three point one five गुने ten to the power minus चौंतीस जूल सेकेंड होगा। तो यहाँ पे इसका आंसर ए हो जाएगा। अब देखते हैं परमाणु। परमाणु तत्व का वह छोटा सा छोटा कण है जो किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में भाग ले सकता है परंतु स्वतंत्र अवस्था में नहीं रह सकता है। परमाणु विद्युत का जो है उदासीन होता है।
बीसवीं शताब्दी में आधुनिक खोज के परिणाम में जे जे थॉम्सन, रदरफोर्ड और चैडविक वैज्ञानिकों ने यह सिद्ध कर दिया कि परमाणु विभाज्य है और इनका मुख्यतः तीन मूल कण से मिलकर बना होता है, जिसमें इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं। इलेक्ट्रॉन की खोजकर्ता जे जे थॉम्सन हुए, प्रोटॉन की खोजकर्ता गोल्डस्टीन, जो नामकरण जो है इसका किया गया था यह आपका रदरफोर्ड के द्वारा किया गया था। तो ये दोनों में कभी कभी जो है आप कंफ्यूज रहिएगा, तो आप देखिएगा खोजकर्ता गोल्डस्टीन ने किया था, लेकिन नामकरण जो किया गया था वो रदरफोर्ड के द्वारा किया गया था। न्यूट्रॉनों न्यूट्रॉन जो है, न्यूट्रॉन की खोज जो है चैडविक के द्वारा 1932 में किया गया था। नेक्स्ट आता है बिजली क्षेत्र में कैलाश विकास के लिए पहला skill development centre for excellence निम्नलिखित में से किस शहर में स्थापित किया गया? तो यह आपको गुरुग्राम में स्थापित किया गया था, ठीक है। नेक्स्ट आता है पृथ्वी पर जीवन की उत्पत्ति कब हुई थी? तो ये जो हुआ था 3.8 बिलियन वर्ष पहले हुआ था। पृथ्वी पर उत्पत्ति जो है 3.8 बिलियन वर्ष पहले ही हुआ था। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर देखिए ये जो दिया हुआ है रेखा, ये हम पृथ्वी का देख लेते हैं। पृथ्वी के बीच से जो जाता है विषुवत रेखा जाता है, उसके ऊपर में साढ़े तेईस डिग्री जो होता है कोण, ये ये आपका कर्क रेखा होता है, और उसके दक्षिण में जो साढ़े तेईस डिग्री कोण बनाती है ये आपका मकर रेखा होता है, ठीक है। पृथ्वी का आकार में पांचवा सबसे बड़ा ग्रह है। पृथ्वी का अक्ष जो है उसके कक्षा तल पर बने लंब से जो है साढ़े तेईस डिग्री यानी तेईस डिग्री तीस मिनट झुकी हुई है। दूसरे शब्दों में पृथ्वी अक्ष पृथ्वी की कक्षा तल से साढ़े छियासठ डिग्री यानी छियासठ डिग्री तीस मिनट कोण बनाती है। यह सौरमंडल का एकमात्र ग्रह है जिस पर जीवन संभव है और इसका एकमात्र प्राकृतिक प्राकृतिक जो है उपग्रह है वो कौन है? चंद्रमा है। सूर्य से पृथ्वी की दूरी देखेंगे तो एक सौ उनचास पॉइंट छः मिलियन किलोमीटर है। आकार एवं बनावट की दृष्टि से पृथ्वी सूर्य के समान है, इसीलिए जो है पृथ्वी और सूर्य को क्या कहते हैं? दोनों सिस्टर ग्रह है। जल की उपस्थिति के कारण इसे नीला ग्रह भी कहा जाता है। पृथ्वी का औसत व्यास देखेंगे तो बारह हज़ार सात सौ बयालीस किलोमीटर और इसकी गणना सर्वप्रथम इरेटास्थनीज के द्वारा किया गया था। राजस्थानी भाषा में लघु कहानी का शीर्षक जिस साहित्य अकादमी पुरस्कार प्रदान किया गया वह कौन है? तो ये देखेंगे तो बारीक बात हो जाएगा, तो यहाँ पे इसका आंसर बी हो जाएगा। ये आपका जो है करंट अफेयर का क्वेश्चन है, तो इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट आता है तेईस नंबर देखेंगे तो जिगर शब्द संबंधित है, तो ये आपको बिलियर्ड्स खेल से जो है जिगर संबंधित है। देख लेंगे तो बिलियर्ड्स से वर्ल्ड प्रोफेशनल बिलियर्ड्स तथा स्नूकर एसोसिएशन इस खेल को नियंत्रण करती है। इसमें प्रमुख शब्दावली में देखेंगे तो क्यू हो जाएगा, जिगर हो जाएगा, ब्रेक, पॉक, इन लक।
इन ऑफ, कौन सा, कैंसा ये कह सकते हैं, वेल्डिंग और हैजर्ट, ये जो शब्द है आपका बिलियर्ड से संबंधित है। नेक्स्ट आता है गोल्फ। गोल्फ आधुनिक गोल्फ का सर्वप्रथम स्कॉटलैंड में शुरू हुआ था और इसका शब्दावली में देखेंगे तो bogey, foursome, stimmy, tee, foot hole, निवालिक, caddy, limbs, iron, putting, the green, bunker course, lie, post आदि है। वहीं शतरंज खेल का देखेंगे तो ऐसा माना जाता है कि भारत में खेल ईसा पूर्व बाद जो है सातवीं सदी में शुरू हुआ था और इसका शब्दावली में देखेंगे तो bishop, gambit, checkmate, stalemate, pawn, grandmaster, FIDE, knight, elo rating, rank, castle, pieces, check आदि जो है ये आपका शतरंज खेल से संबंधित है। पोलो खेल में देखेंगे तो प्रमुख खेल शब्दावली में देखेंगे तो बंकर, चकर, मैलेट, बंकर, चुका, एरिस्टेल, एंगल शॉट ये आदि जो है पोलो खेल से संबंधित है। पोलो खेल में खिलाड़ी की संख्या चार होता है, ये आप याद रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, भारतीय संविधान के किस संशोधन द्वारा मंत्रिपरिषद में मंत्रियों की संख्या को जो है सीमित किया गया? तो ये जो किया गया इक्यानवां संविधान संशोधन ये 2003 में हुआ था, इसके द्वारा जो है इसको सीमित किया गया था। और देखेंगे तो सीमित किया गया था तो क्रम से लोकसभा तथा विधानसभा भी सदस्यों की संख्या जो है पंद्रह परसेंट होगा, जो कि मंत्रिपरिषद होगा। तो जहाँ जहाँ संसदों की संख्या चालीस चालीस है वहाँ अधिकतम जो संख्या होगा ये आपका बारह ही होगा। तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बिरानवे में इसके अंतर्गत संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची जोड़ी गई और इसके द्वारा पंचायती राज संबंधी प्रावधान जो है सम्मिलित किया गया था। इसी संशोधन के द्वारा भाग नौ को जोड़ा गया। इसमें जो है अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस, अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस के क, अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस के नौ तक जो है अनुच्छेद है। छियासीवां संविधान संशोधन दो हज़ार दो में देखेंगे तो इस संशोधन अधिनियम के द्वारा देश के छह से चौदह वर्ष तक के बच्चों के लिए अनिवार्य एवं निःशुल्क शिक्षा मौलिक अधिकार के रूप में मान्यता संबंधी प्रावधान किया गया। इसे अनुच्छेद इक्कीस के क के अंतर्गत संविधान में जोड़ा गया था। इस अधिनियम के द्वारा संविधान के अनुच्छेद 45, अनुच्छेद इक्यावन के क में संशोधन का भी प्रावधान किया गया था। नेक्स्ट आता है सतासीवां संविधान संशोधन 2003 ईस्वी में, जो कि परिसीमन में जनसंख्या के आधार पर उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी जनगणना के स्थान पर 2001 ईस्वी कर दिया गया है। पच्चीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय फिल्म फेयर समारोह 2021 में सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का पुरस्कार मिला था, तो आपको ओम रावत को मिला था, यहाँ पे ये याद रखिएगा। बाईस में जो सड़सठवां फिल्म फेयर पुरस्कार हुआ सर्वश्रेष्ठ फिल्म शेरशाह को मिला, जो कि निर्देशक इसका था विष्णुवर्धन। और जो सर्वश्रेष्ठ अभिनेता देखेंगे तो रणवीर सिंह फिल्म जो है तिरासी के लिए, सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री कृति सेन फिल्म जो है मिनी मिमी के लिए, और सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता पंकज त्रिपाठी इसको भी मिमी के लिए मिला था। नेक्स्ट आता है कच्चे खाने वाले खाद्य पदार्थों को धोना चाहिए? तो कच्चे जो फल होता है उसको धोना चाहिए तो NaOH से धोना चाहिए। कच्चे फल पदार्थ को NaOH से धोना चाहिए। इसका व्यापारिक नाम जो होता है ये होता है कास्टिंग सोडा और इसका रासायनिक नाम देखेंगे तो सोडियम हाइड्रोक्साइड होता है। उपयोग जो है साबुन बनाने में, कागज और रेशम के उद्योग में आदि में इसका उपयोग किया जाता है। HCl का व्यापारिक नाम जो है नमक का अम्ल है और इसका रासायनिक नाम देखेंगे तो हाइड्रोक्लोरिन अम्ल होता है। उपयोग जो है क्लोरीन बनाने में, अम्लराज बनाने में, रंग बनाने में, क्लोराइड के लवण के निर्माण में किया जाता है। H2SO4 का व्यापारिक नाम जो होता है ये आपका ऑयल ऑफ विट्रियोल होता है और इसका रासायनिक नाम देखेंगे तो सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल होता है। उपयोग प्रयोगशाला में प्रतिकारक के रूप में, रंग उत्पादन में, पेट्रोलियम के शुद्धिकरण में और स्टोरेज बैटरी में किया जाता है। इसके बाद देखेंगे तो पोटेशियम मैग्नीशियम ऑक्साइड का यानी KMnO4, इसका व्यापारिक नाम जो होता है लाल दवा होता है और इसका रासायनिक नाम देखेंगे तो पोटेशियम परमैंगनेट होता है। ठीक है, इसका उपयोग जो है ये जल के कीटाणु रहित बनाने में एवं एसी एंटीसेप्टिक एवं डिसइंफेक्टेड के तरह प्रयोग किया जाता है। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन देखते हैं, पहली बार ब्रिक्स फिल्म प्रौद्योगिकी संगोष्ठी का आयोजन किया गया, मेजबान देश जो था इसमें कौन सा था? तो ये आपका भारत था, ये याद रखिएगा। ब्रिक्स में जो है ये आपका कुल कितने देश हैं? तो ब्रिक्स में देखेंगे तो पांच देश है, ब्राजील, रूस, भारत, चीन और दक्षिण अफ्रीका, ये ब्रिक्स में शामिल है। चौदहवां ब्रिक्स सम्मेलन जो होगा ये चीन ने 2022 में किया था। ठीक है, नेक्स्ट आता है मैथ के क्वेश्चन अट्ठाईस नंबर, इसको सॉल्व करेंगे तो इसका आंसर देखेंगे तो सी यानी दो पूर्णांक दो बट्टा तीन हो जाएगा। उनतीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा मुद्रा राक्षस का रचनाकार किया है? तो ये आपको विशाखा दत्त के द्वारा मुद्रा राक्षस का जो है रचयिता है। ये देखेंगे तो मालविका अग्निमित्रम ये कालिदास के द्वारा लिखा गया है, स्वप्न वासवदत्तम ये भास के द्वारा लिखा गया है, बुद्ध चरितम अश्वघोष के द्वारा लिखा गया है, महाभाष्य पतंजलि के द्वारा, नीतिसार कामदक के द्वारा लिखा गया है, आर्यभट्टियम आर्यभट्ट के द्वारा और पंचतंत्र जो है ये आपके विष्णु शर्मा के द्वारा लिखी हुई पुस्तक है। स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल थे तो ये कौन था? लॉर्ड माउंटबेटन जो था ये आपका अंग्रेज गवर्नर, प्रथम गवर्नर जनरल थे। स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल लॉर्ड माउंटबेटन थे। लॉर्ड बेटन जो है आपका मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस से जून 1948 तक रहे थे। सत्ता हस्तांतरण के लिए 24 मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत का गवर्नर जनरल लॉर्ड माउंटबेटन को बनाया गया था, जो कि 3 जून उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को माउंटबेटन योजना घोषित हुई। इसमें ही भारत विभाजन जो है शामिल किया गया था। नहीं देखेंगे 4 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को ब्रिटिश संसद में इटली द्वारा भारतीय स्वतंत्रता विधेयक प्रस्तुत किया गया, जिससे 18 जुलाई उन्नीस ईस्वी को स्वीकृति मिली। विधेयक के अनुसार भारत और पाकिस्तान दो स्वतंत्र राष्ट्र की घोषणा की गई थी। 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत स्वतंत्र हुआ था। स्वतंत्र भारत का प्रथम गवर्नर जनरल जो बना था ये बना था लॉर्ड माउंटबेटन। स्वतंत्र भारत का प्रथम और अंतिम भारतीय गवर्नर जनरल चक्रवर्ती राजगोपालचारी, इसे ही सी राजगोपालचारी भी कहा जाता है। लॉर्ड वेवल के बारे में देख लेते हैं जो कि 44 से सैंतालीस तक रहे थे। 1945 में वेवल योजना और शिमला समझौता हुआ था। द्वितीय विश्व युद्ध 1945 में समाप्त हुआ। कांग्रेस ने कैबिनेट मिशन 1946 के प्रस्ताव को स्वीकार किया था। नेक्स्ट आता है रेडक्लिफ। इसके इसने ब्रिटिश भारत को भारत और पाकिस्तान के विभाजन कर दिया और इसका नाम इस लाइन के वास्तुकार सर श्री रेडक्लिफ के नाम पर रखा गया, जो कि सीमा आयोग के अध्यक्ष भी थे। नेक्स्ट आता है प्रोटेस्टेंटवाद के जनक कौन थे? तो ये आपका मार्टिन लूथर था। प्रोटेस्टेंटवाद का जनक जो है मार्टिन लूथर थे। प्रत्ययवाद के जनक जो है प्लूटो थे। हेनरी फाइव जो है एक ब्रिटिश शासक था जिन्होंने ब्रिटिश पर शासक किया था। रॉटरडैम का इरस्मस डच मूल का एक मानववादी धर्मशास्त्री और दार्शनिक था। नेक्स्ट देखेंगे बत्तीस नंबर क्वेश्चन, विषुवतीय वर्षा वनों को ब्राजील में जो है किस नाम से जाना जाता है? तो ये आपका सेलवास के नाम से जाना जाता है। विषुवतीय वर्षा वन को ब्राजील में सेलवास के नाम से जाना जाता है। दक्षिण दक्षिण अमेर दक्षिण अमेरिका के अर्जेंटीना के विस्तृत घास के मैदान को पंपास कहा जाता है। पंपास को अर्जेंटीना का हृदय कहते हैं। पेरी घास के मैदान को शीतोष्ण कटिबंधीय घास के मैदान है। ये संपूर्ण उत्तरी अमेरिका में विस्तृत है। नेक्स्ट आता है पतझड़ी या पर्णपाती ऐसे पौधे और वृक्ष को कहा जाता है जो हर वर्ष जो है किसी मौसम में अपने पत्ते गिरा देते हैं। ऑस्ट्रेलिया में देखेंगे तो घास के मैदान में डॉन्स है। अफ्रीका में सवेना जो कि उष्ण घास के मैदान है। दक्षिण अफ्रीका में जाएंगे तो बेल्स होगा, शीतोष्ण घास के मैदान हो जाएगा। यूरेशिया में स्टेपीज हो जाएगा और वेनेजुएला में लानोस हो जाएगा। नेक्स्ट आता है आयरिश सागर स्थित है। तो आयरिश सागर जो स्थित है ये आपके ब्रिटेन के पश्चिम में देखेंगे तो आयरिश सागर है। आयरिश सागर आयरलैंड और ग्रेट ब्रिटेन के द्वीप को अलग करता है। अब देखेंगे प्रमुख सागर में तो बेरिंग सागर जो है उत्तर रूस के उत्तरी पूर्व में स्थित है और ये महासागर जो हो जाएगा उत्तरी प्रशांत महासागर। पीला सागर देखेंगे तो कोरियाई के पश्चिम में स्थित है और प्रशांत महासागर में स्थित है। पूर्वी चीन सागर चीन के पूरब में स्थित है प्रशांत महासागर में। दक्षिण चीन सागर चीन के दक्षिण में है और ये प्रशांत महासागर में स्थित है। लाल सागर एशिया के एशिया को अफ्रीका से अलग करता है और ये हिंद महासागर में स्थित है। बंगाल की खाड़ी देखें तो भारतीय प्रायद्वीप के पूर्व में है और ये हिंद महासागर में है। अरब सागर भी भारत प्रायद्वीप के पश्चिम में है और ये हिंद महासागर में स्थित है। नेक्स्ट आता है चौंतीस नंबर क्वेश्चन, भारत के निर्यात प्रोत्साहन हेतु इकतीस मार्च 2000 को घोषित योजना थी। तो ये आपका विशेष आर्थिक क्षेत्र, यहाँ पे जो है ए आंसर हो जाएगा।
इसका जो है लेंदी दिया हुआ है, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इकोनॉमिक्स का क्वेश्चन है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं पैंतीस नंबर, अधिकांश रोग कारक सूक्ष्मजीवी जो होता है कितने दिन टेम्परेचर पर होता है, तो ये सैंतीस डिग्री सेल्सियस तापमान पर सबसे तेज जो है ये बढ़ता है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा सैंतीस डिग्री पर। नेक्स्ट आता है सही कथन का पहचान कीजिए। तो देखेंगे जो मौसम वायुमंडल के क्षणिक अवस्था है ये सही है। जलवायु अपेक्षाकृत लंबे समय की मौसम दशाओं को औसत है, यहाँ पे ये दोनों सही हो जाएगा। जलवायु किसी क्षेत्र में लंबे समय की दैनिक मौसमी दशाओं का माध्य है जो तापमान, वर्षण, वायुदाब, पवनों एवं आर्द्रता द्वारा व्यक्त किया जाता है। पृथ्वी को मुख्य रूप से तीन जलवायु कटिबंधीय में बांटा गया है, उष्ण कटिबंधीय, शीतोष्ण कटिबंधीय और शीत कटिबंधीय। विषुवत रेखा से ध्रुव की ओर इन कटिबंधों का क्रमशः विस्तार होता है। संसार का आर्द्रतम स्थान भारत का मानसीराम जो कि मेघालय में खासी पहाड़ी पर स्थित है। विश्व के सबसे ठंडा स्थान अटलांटिक को वोस्टॉक है। यहाँ जो है 21 जुलाई उन्नीस सौ तिरासी को माइनस उनचालीस पॉइंट दो डिग्री तापमान रिकॉर्ड किया गया था। जलवायु परिस्थिति देखेंगे तो अत्यंत गर्म जो होता है ये आपका सहारा मरुस्थल क्षेत्र जो होता है, कौन सा, उत्तरी अफ्रीका का जो क्षेत्र होता है उसमें होता है। अत्यंत ठंडा देखेंगे तो आर्कटिक जो कि दोनों ध्रुव पे स्थित है। अत्यंत वर्षा देखेंगे तो मासीराम ये आपका भारत में मेघालय में खासी पहाड़ी पर स्थित है। और अत्यंत सूखा जो हो जाएगा ये आपका चिली का अटाकामा मरुस्थल जो कि दक्षिणी अमेरिका में स्थित है। वायुमंडल विभिन्न प्रकार के गैसों का मिश्रण है। इसमें जो है मनुष्य एवं जंतुओं के जीवन के लिए आवश्यक गैस जैसे ऑक्सीजन तथा पौधों के जीवन के लिए कार्बन डाइऑक्साइड पाई जाती है। वायुमंडल के संगठन में कई गैसों का योगदान होता है जिसमें निन्यानवे प्रतिशत भाग केवल नाइट्रोजन और ऑक्सीजन का है। शेष लगभग एक प्रतिशत भाग में आर्गन है, carbon dioxide, neon, krypton, helium, hydrogen, xenon आदि गैस सम्मिलित होती है। नेक्स्ट सैंतीस नंबर क्वेश्चन देखेंगे, हैकिंग के लिए किस यूजर को पासवर्ड पता करना कहलाता है, तो ये कहलाता है साइबर स्टॉकिंग। यहाँ पे इसका आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट आता है स्पिनिंग एक प्रक्रिया है जिसमें इन सभी डाटा पॉकेट्स को मॉनिटरिंग और कलेक्ट किया जा सकता है जो कि एक कंप्यूटर नेटवर्क से होकर गुजरते हैं। स्निफिंग देखेंगे तो ज़्यादा ज़्यादातर प्रयोग हैकर्स और अटैकर्स के द्वारा इलीगल तरीके से डाटा को कलेक्ट करने के लिए किया जाता है। स्पूफिंग देखेंगे तो सूचना सुरक्षा और विशेष रूप से नेटवर्क सुरक्षा के संदर्भ में एक स्पूफिंग हमला का ऐसी स्थिति है जिसमें एक व्यक्ति या कार्यक्रम सफलतापूर्वक एक दूसरे के रूप में पहचानता है ताकि डेटा को गलत तरीके से फायदा पहुंचा सके। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, संसद की गणपूर्ति निश्चित की जाती है। तो संसद की गणपूर्ति के लिए कोई भी सदस्य का एक बटा दस भाग उपस्थित होना अनिवार्य है। तो यहाँ पे इसका आंसर ए हो जाएगा।
गणपूर्ति अनुच्छेद 103 के अनुसार प्रत्येक सदन की कार्यवाही के लिए कुल सदस्यों की संख्या का दसवां भाग उपस्थित रहना अनिवार्य है। गणपूर्ति न होने की स्थिति में सदन की कार्यवाही गणपूर्ति होने तक स्थगित कर दी जाएगी। नेक्स्ट आता है उनचालीस में कौन सी चीनी यात्री चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में भारत आए थे? तो देखिए चीनी यात्री फाह्यान जो था ये आपको चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में भारत आए थे। हेनसांग जानते हैं हर्षवर्धन, हर्षवर्धन के काल में जो है भारत आया था, ठीक है। हेनसांग हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत आया था। हेनसांग छह सौ उनतीस ईस्वी में चीन से भारतवर्ष के लिए प्रस्थान किया था। हेनसांग के अध्ययन के समय नालंदा विश्वविद्यालय के कुलपति आचार्य शीलभद्र थे। इत्सिंग सातवीं शताब्दी के अंत में भारत आया था। और तारानाथ देखेंगे एक तिब्बती लेखक था, इसने कंगयूर और तंगयूर नामक ग्रंथ की रचना किया था। चालीस नंबर देखेंगे विभिन्न देशों में कई लोग को प्रभावित करने वाले बीमारी को कहा जाता है, तो ये महामारी कहा जाता है। जब बीमारी बहुत एरिया में फैल जाता है तो इसको ही बहुत ज़्यादा इससे इफेक्टेड हो जाता है तो इसको ही महामारी कहा जाता है। निम्न में से स्टोरेज की सबसे बड़ी इकाई कौन सी है? तो ये जो होता है टेराबाइट होता है, ठीक है। एक देखिए ये, ये आपको जाना बहुत ज़रूरी होता है, एक बिट बराबर जो होता है ये जीरो और वन, ये बाइनरी संख्या हो जाती है। और चार बिट हम जानते हैं एक निमल के बराबर हो जाता है, आठ बिट एक बाइट होता है। एक किलो बाइट में दस सौ चौबीस बाइट, एक किलो बाइट में दस सौ चौबीस बाइट हो जाता है। और एक एम बी यानी एक मेगाबाइट में दस सौ चौबीस किलो बाइट हो जाता है, एक गीगाबाइट में दस सौ चौबीस गीगाबाइट हो जाता है। लेकिन टेराबाइट जो देखेंगे तो टेराबाइट इसको दस सौ चौबीस जो है गीगावाट जो हो जाए, मेगा गीगाबाइट जो हो जाएगा ना उसको ही टेराबाइट कहते हैं। तो यहाँ पे इसका आंसर जो है ए हो जाएगा। नेक्स्ट आता है बयालीस नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित कौन सी संख्या सबसे बड़ी होगी? तो सोल्व करने के बाद जो आंसर आएगा इसका डी आंसर आएगा। नेक्स्ट देखते हैं, संसाधित भोजनों को संरक्षित करने के लिए निम्नलिखित में से किसका उपयोग परिरक्षक के रूप में किया जाता है? तो ये आपको सोडियम, सोडियम मेटाबाइसल्फेट को किया जाता है। संसाधित भोजन को संरक्षित करने के लिए निम्नलिखित में से सोडियम मेटाबाइसल्फेट का उपयोग परिरक्षक के रूप में किया जाता है। एथेसल्फोबेंजीमाइट जिसे सेक्रीन भी कहते हैं प्रथम लोकप्रिय कृत्रिम मधुरक है। सेक्रीन का ही प्रयोग जो देखेंगे तो जिसको मधुमेह का रोग हो जाता है उसको जो है मीठा करने के लिए सेक्रीन का ही प्रयोग किया जाता है। इसका खोज अठारह सौ नवासी ईस्वी में हुई थी। यह सुक्रोज से भी 550 गुना अधिक मीठा होता है। सेक्रीन का ही प्रयोग देखेंगे तो कोल्ड ड्रिंक सब में मीठा बनाने के लिए भी हो जाता है। बाजार में बिकने वाला कुछ प्रमुख कृत्रिम मधुमेह देखेंगे तो एम्पार्टेम हो जाता है सेक्रीन, वहीं सुक्रालोस, यहीं एलिटेम, ये सब जो है ना किसका ही बना होता है, सेक्रीन का ही बना होता है।
डाइक्लोरो डाइक्लोफेनेक सोडियम आमतौर पर ऑस्टियोआर्थराइटिस, रूमेटाइड आर्थराइटिस, माहवारी में होने वाले तीव्र दर्द, माइग्रेन और एंकिलोसिस ऐसा इन्फ्लेमेटरी आर्थराइटिस जो जोड़ों एवं स्पाइन को प्रभावित करता है, इसके कारण होने वाले दर्द, सूजन या इन्फ्लेमेशन के छुटकारा दिलाने में मदद करती है। सोडियम ट्राइपॉलीफॉस्फेट देखेंगे तो ट्राइफॉस्फोरिक एसिड को का सोडियम नमक होता है। चौवालीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं, किस माह में भारतीय वायुसेना दिवस मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है अक्टूबर महीने में, तो यहाँ पे इसका आंसर बी हो जाएगा। भारतीय वायुसेना अक्टूबर माह में ही मनाया जाता है। भारतीय वायुसेना दिवस आठ अक्टूबर को मनाया जाता है। भारतीय थल दिवस सेना दिवस देखेंगे तो पंद्रह जनवरी को, और नौ सेना दिवस देखेंगे ये चार दिसंबर को मनाया जाता है। तो यहाँ पे ये तीनों चीज़ याद रखना आपको जरूरी है, जो भारतीय वायुसेना आठ अक्टूबर को, थल सेना पंद्रह जनवरी को और नौ सेना चार दिसंबर को मनाया जाता है। वहीं संविधान दिवस देखेंगे तो ये आपको छब्बीस नवंबर को संविधान दिवस जो है मनाया जाता है। भारत इजराइल कॉर्मेल का उत्पादन शुरू करेगा। कॉर्मेल एक तरह का क्या है? तो ये एक तरह का एक राइफल हो जाएगा जो कि कॉर्मेल है, यहाँ पे इसका नाम जो है ए हो जाएगा। छियालीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी एक ध्वनि की इकाई है? तो ध्वनि की इकाई डेसिबल में ध्वनि को इकाई को मापा जाता है। डेसिबल ध्वनि का स्तर मापने के लिए विश्व स्वास्थ्य संगठन ने 45 डेसिबल तक की ध्वनि को कर्णप्रिय तथा मानवीय स्वास्थ्य के लिए सर्वाधिक सुरक्षित बताया है। प्रतिध्वनि देखेंगे तो प्रतिध्वनि किसी परावर्तित वस्तु जैसे किसी इमारत अथवा किसी पहाड़ के निकट जोरों से चिल्लाने तथा ताली बजाने पर कुछ समय पश्चात वह ध्वनि जो है फिर से सुनाई देती है। पुनः सुनाई देने वाली इस ध्वनि को प्रतिध्वनि कहते हैं। हमारे मस्तिष्क में ध्वनि की संवेदना लगभग जो है 0.1 सेकंड तक बनी रहती है। अतः स्पष्ट प्रतिध्वनि सुनने के लिए मूल ध्वनि तथा परावर्तित ध्वनि के बीच कम से कम 0.1 सेकंड का समय अंतराल आवश्यक होना चाहिए। कैलोरी जो होता है ऊर्जा का मात्रक होता है, विद्युत धारा की इकाई एम्पियर होता है और वोल्ट जो होता है ये आपका विभवांतर का इकाई वोल्ट होता है। वाट रहेगा कहीं कहीं, वोल्ट और वाट में शक्ति कर देखिएगा तो वाट का जो रहेगा ना तो वाट का मारिएगा इकाई शक्ति का इकाई होता है वाट, ठीक है। तो इस दोनों में कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं सतत विकास पर विश्व शिखर सम्मेलन 2002 में कहाँ आयोजित हुआ था? तो ये जो हुआ था जोहान्सबर्ग, जो कि दक्षिण अफ्रीका में है। और जोहान्सबर्ग हम लोग जानते हैं किस चीज़ के लिए, सोना की प्रमुख खान है। यहाँ पे सोना की मंडी के नाम से भी, मंडी के नाम से भी जानते हैं हम जोहान्सबर्ग को, ठीक है। आयोजन इसका 20 से 23 सितंबर जेनेवा स्विट्जरलैंड में किसका सतत विकास सम्मेलन 2021 का, और इसका आयोजन विश्व आर्थिक मंच द्वारा किया गया। विषय देखेंगे।
तो शेपिंग एंड इक्विटेबल जो है एक्सक्लूसिव एंड सस्टेनेबल रिकवरी जो है इसका जो है थीम था, ठीक है। दक्षिण अफ्रीका में प्रवास के दौरान महात्मा गांधी ने कौन सी पत्रिका प्रकाशित की? तो ये जो किया था इंडियन ओपिनियन किया था। नवजीवन पत्रिका का संपादन महात्मा गांधी के द्वारा किया गया। 1870 में केशव चंद्र सेन ने भारतीय सुधार संघ की स्थापना किया। न्यू इंडिया और कॉमनवेल्थ समाचार जो है एनी बेसेंट के द्वारा निकाला गया था। सितारों के टिमटिमाने का जो है कारण क्या है? तो यह सितारों के प्रकाश का वायुमंडल अपवर्तन हो जाएगा, तो यहाँ पे इसका आंसर ए हो जाएगा। सितारों के टिमटिमाने के कारण सितारों के प्रकाश का वायुमंडल में अपवर्तन हो जाएगा। तारों के रंग उसके तापमान पर निर्भर करता है। उनकी आयु का सूचक है, जो तारा जितनी चमकीली होती है उनकी आयु उतनी ही कम होती है। तारों में पाए जाने वाले गैसों में हाइड्रोजन जो होता है इकहत्तर प्रतिशत, हीलियम जो होता है छब्बीस पॉइंट पाँच प्रतिशत और अन्य तत्व देखेंगे तो ये होता है टू पॉइंट फाइव प्रतिशत। तारों में हाइड्रोजन तथा हीलियम के संलयन की प्रक्रिया पाई जाती है। नेक्स्ट आता है प्रभावी कीटाणुनाशक जो कि उपकरणों की सतह को साफ करने के लिए उपयोग में लाया जाता है वो कौन होगा? तो ये आपका सोडियम मेटासिलिकेट हो जाएगा। साइट्रिक अम्ल देखेंगे तो नींबू, संतरे, अन्य खट्टे फलों में पाया जाता है। साइट्रिक अम्ल, टार्टरिक अम्ल जो है, टार्टरिक अम्ल जो होता है ये आपका इमली में पाया जाता है। आयोडीन का उपयोग देखेंगे तो कीटनाशक के रूप में औषधि के उत्पादन में, टीचर आयोडीन बनाने में, रंग उद्योग में जो किया जाता है आयोडीन का उपयोग। नेक्स्ट आता है, नेक्स्ट देखेंगे तो दंडकारण्य का पठार किस राज्य में स्थित है? तो ये आपका छत्तीसगढ़ में दंडकारण्य का पठार जो है ये स्थित है। दंडकारण्य का पठार छत्तीसगढ़ में स्थित है। दंडकारण्य यह उड़ीसा, छत्तीसगढ़ एवं आंध्र प्रदेश में विस्तृत है। प्रदेश के दक्षिणी पश्चिमी भागों में मलका मलकानगिरी का पठार स्थित है जो कि तेलंगाना का पठार है। इस पठार की दो सूक्ष्म इकाई है, तेलंगाना एवं रायसीमा उच्च भूमियाँ। रायलसीमा एक पठार एक समतल भूमि है। तमिलनाडु का पठार देखेंगे तो यह पठार दक्षिण सांद्र सांद्र तथा तमिलनाडु तटीय मैदानी पर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने हालिया प्रकाशन में निम्न जगहों पर पक्षी की 428 प्रजाति के बारे में बताई गई है। तो ये जो बताया गया है सुंदरबन के बारे में बताया गया है। नेक्स्ट देखते हैं लोनार झील। लोनार झील जो है ये आपका महाराष्ट्र राज्य में स्थित है और ये क्वेश्चन बार बार आता है जो भारत में क्रेटर के द्वारा निर्मित एकमात्र झील कौन सा है? तो ये आपका लोनार झील है। सूर्य सरोवर झील उत्तर प्रदेश में है। सांडी पक्षी अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश के हरदोई जिले में स्थित है। नेक्स्ट आता है कैल्शियम की कमी से बच्चों में होता है। तो कैल्शियम की कमी से होने के लिए जो रोग होता है ये आपका रिकेट्स, और रिकेट्स रोग को ही सूखा रोग भी कहा जाता है। तो यहाँ पे आंसर जो है बी और डी दोनों होगा, ठीक है। तो ये देखिए यहाँ पे स्टार मार्क्स लगा दिए हुए हैं सर के द्वारा, लेकिन यहाँ पे रिकेट्स को ही सूखा रोग भी कहते हैं जो कि विटामिन डी की कमी से होता है और इसे ही कैल्शियम कहते हैं।
विटामिन डी को कैल्सीफेरॉल की कमी से रिकेट बच्चों में और ऑस्टियोमेलिस जो होता है ये आपका वयस्क में होता है। सूखा रोग विटामिन डी या कैल्शियम की कमी से ही होता है। अल, रक्त अल्पता विटामिन बी बारह जिसे हम साइनोकोबालामिन के कमी से होता है, ठीक है। विटामिन ए जो देखेंगे इसका रासायनिक नाम रेटिनॉल है और इसके कमी से रतौंधी नामक रोग होता है। नेक्स्ट आता है माइकोटॉक्सिन उत्पादित होते हैं, तो ये होता है आपको कवक के द्वारा होता है। माइ माइकोटॉक्सिन कवक के द्वारा उत्पादित होता है। माइकोटॉक्सिन संभाविक रूप में से कुछ कवकों द्वारा उत्पादित विषाक्त पदार्थ होते हैं और भोजन में पाए जाने जाते हैं। विभिन्न फसलों और खाद्य पदार्थों जैसे अनाज, नट, मसाले, सूखे फल, सेब और कॉफ़ी सेब में अक्सर ये गर्म और आर्द्र परिस्थिति में बढ़ते हैं। नेक्स्ट आता है फुसेरम टॉक्सिन। फुसेरम फफूंदी ज्वार की फसल को दूषित करती है, इसमें टी टू नामक विषाक्त पदार्थ पाए जाते हैं। इसके बाद जो आता है एफ्लाटॉक्सिन, यह आपका एस्परजिलियस नामक फफूंदी इसका कारक है जो मूंगफली, मक्का, ज्वार, गेहूं, चावल आदि के गीले अवस्था में भंडारण से उत्पन्न हो जाती है। नेक्स्ट आता है जीवाणु द्वारा फैलने वाले रोग। तो जीवाणु द्वारा फैलने वाले रोग देखेंगे तो निमोनिया, टिटनेस, यही देखेंगे बॉट्यूलिज्म, मियादी बुखार, कुष्ठ रोग, हैजा, क्षय रोग, डिप्थीरिया, काली खांसी, प्लेग, सिफिलिस और आदि जो है ये आपका जीवाणु के द्वारा रोग होता है। वायरस से उत्पन्न रोग में देखेंगे तो चिकन पॉक्स, चेचक जो स्मॉल पॉक्स होता है, मम्प्स, जुकाम, influenza, rubella, polio, rabies, AIDS, typhus, खसरा, हेपेटाइटिस या पीलिया, मेनिंजाइटिस, गलसोथ, डेंगू बुखार, हड्डी तोड़ बुखार किसको कहते हैं? डेंगू तो डेंगू बुखार को ही जो कहते हैं हड्डी तोड़ बुखार के नाम से भी जाना जाता है। Ebola, swine flu, Zika virus, bird flu, chikungunya आदि जो होता है ये वायरस के कमी से होता है। प्रोटोजोआ से देखेंगे तो मलेरिया, पायरिया, पेचिस, कालाजार आदि जो होता है ये प्रोटोजोआ द्वारा उत्पन्न जो है रोग है। संदर्भ संदर्भ समूह देखेंगे तो इसमें कौन कौन हो जाएगा? आकांक्षा समूह हो जाएगा, तो यहाँ पे इसका आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आता है ये मिलान करने के लिए दिया है, तो इसमें देखेंगे तो माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया जो होता है ये आपका दोहरे झिल्ली से घिरा होता है माइटोकॉन्ड्रिया, तो यहाँ पर तीन हो जाएगा। उसके बाद देखें लाइसोसोम, ये आपको एकल झिल्ली में होता है और राइबोसोम जो होता है झिल्ली विहीन होता है। इस तरह से इसका आंसर डी हो जाएगा। अब माइटोकॉन्ड्रिया के बारे में देख लेते हैं। इसका खोज जो है अल्टमैन के द्वारा अट्ठारह सौ छियासी में जो है किया गया और नामकरण जो है सी बेंडा और कार्ल बेंडा जो है इसका नाम किया था सी बेंडा के द्वारा। यह एक अंडाकार होता है, इसे कोशिका का पावर हाउस या शक्ति का केंद्र कहते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया जीवाणु नीलहरित शैवालों को छोड़कर पौधे एवं प्राणियों की सभी सजीव कोशिकाओं में पाए जाते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया डीएनए, आरएनए एवं राइबोसोम में पाया जाता है। माइटोकॉन्ड्रिया यूकैरियोटिक कोशिका में पाई जाती है तथा प्रोकैरियोटिक कोशिका में इनके संतुलन रचना मीसोसोम कहलाती है, जो श्वसन कार्य तथा कोशिका विभाजन का कार्य करती है। इसके बाद देखते हैं लाइसोसोम। लाइसोसोम गोल आकार की एक परत वाली झिल्ली से घिरी संरचना होती है। इसका निर्माण गोल्जी काय अथवा अंत प्रदत्व जालिका से होता है। इसका मुख्य कार्य जो होता है अंतः कोशिका पाचन, कोशिका विभाजन एवं जीर्ण कोशिकाओं को नष्ट करना है। इसे आत्महत्या की थैली या सुसाइडल बैग के नाम से भी जाना जाता है। इसकी खोज जो है डी ड्यूवे के द्वारा 1955 में किया था। स्तनधारियों की लाल रक्त कणिकाओं में लाइसोसोम जो है ये आपका नहीं पाया जाता है। इसके बाद जो आता है राइबोसोम। इसकी खोज सर्वप्रथम रॉबिन्स एवं ब्राउन ने उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में पादप कोशिकाओं में तथा जॉर्ज पलाडे ने 1955 में जंतु कोशिका में किया था। इसका नामकरण उन्नीस सौ अंठावन में रॉबर्ट के द्वारा किया गया था। यह दोनों प्रकार की कोशिकाएं प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक में पाया जाता है। कौन चीज? राइबोसोम। यह प्रोटीन संश्लेषण में भाग लेता है। इसे प्रोटीन उत्पादन स्थल अर्थात प्रोटीन की फैक्ट्री कहा जाता है। आरएनए एवं प्रोटीन की उपस्थिति के कारण इसमें राइबोन्यूक्लियस प्रोटीन कण भी पाए जाते हैं या कहते हैं। नेक्स्ट आता है संतावन नंबर क्वेश्चन, कोशिका झिल्ली में सर्वाधिक प्रचुर लिपिड है तो यह आपका फास्फोलिपिड होता है। तो यहाँ पे इसका आंसर ये हो जाएगा। कोशिका झिल्ली देखेंगे तो यह अर्धपरागण झिल्ली है जिसमें मोटाई जो होता है 25 एंगस्ट्रम से 75 एंगस्ट्रम के बीच होता है। यह फास्फोलिपिड एवं प्रोटीन से बनी होती है। जीव द्रव कला विसरण, जल परासरण क्रिया, परागमता, एटीपी बनाने एवं इलेक्ट्रॉन के आवागमन हेतु माध्यम का कार्य करती है। नेक्स्ट आता है 51वां क्वेश्चन, देखिए 2021 में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की मेजबानी किस देश ने की थी? तो यह आपका इटली के द्वारा किया गया था। सत्रहवां सम्मेलन इंडोनेशिया जो बाली में हुआ था, ठीक है, इंडोनेशिया के बाली में 2022 में हुआ था। अठारहवां सम्मेलन देखेंगे तो 2023 में यह आपको भारत में नई दिल्ली में होगा, ठीक है, नई दिल्ली। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद नागरिकता से संबंधित है? नागरिकता से संबंधित ये भाग दो होगा जो कि पाँच से ग्यारह है। यहाँ पे इसका आंसर बी हो जाएगा।
अनुच्छेद तेरह में कोई भी अध्यादेश, आदेश, उपविधि नियम, विनियम, अधिसूचना, काष्ठ व्यवहार जिसे कानून की शक्ति प्राप्त हो इसे शामिल किया गया है। अनुच्छेद चौदह देखेंगे तो विधि के समय समानता है। अनुच्छेद पंद्रह देखेंगे तो धर्म, नस्ल, जाति, लिंग, जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव पर निषेध है। अनुच्छेद सोलह देखेंगे तो लोक नियोजन के विषय में अवसर की समानता है। अनुच्छेद बत्तीस देखेंगे संवैधानिक उपचार का अधिकार दिया गया है। हल्दीबाड़ी चिल्हाटी रेल लिंक भारत को किस देश से जोड़ता है? तो ये जोड़ता है बांग्लादेश से, तो इसका आंसर जो है ए हो जाएगा। नेक्स्ट आता है हल्दीबाड़ी चिल्हाटी रेल लिंक भारत को बांग्लादेश से जोड़ता है। हल्दीबाड़ी चिल्हाटी रेल लिंक जो है छप्पन साल बाद भारत और बांग्लादेश चिल्हाटी हल्दीबाड़ी रेल लिंक फिर से बहाल किया गया, जिसे इंडो पाक युद्ध के समय जो है इसे बंद कर दिया गया था। नेक्स्ट आता है ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग, विश्व का सबसे बड़ा रेल मार्ग है जो लगभग तिरानवे सौ किलोमीटर है। एनसीईआरटी के सत्र 2019-20 के पुस्तक में इसकी लंबाई 9333 किलोमीटर माना है, ठीक है। नेक्स्ट आपका विलुप्त संख्या इसमें खोजना है जो कि रीजनिंग का है, तो इसका आंसर जो होगा पचासी हो जाएगा। नेक्स्ट आता है the Republic ethic volume three किसके रचयिता भाषण को संकलन किया गया है? तो हमारे राष्ट्रपति रहे थे रामनाथ कोविंद, इनका जो भाषण था उसको संकलन किया गया है और उनका ही बुक का नाम दिया गया है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के द्वारा राज, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद को दी पुस्तकों में द रिपब्लिक एथिक और लोकतंत्र के स्वर की विमोचन किया गया था। इस मौके पर रक्षा मंत्री ने कहा, मेरे लिए राष्ट्रपति महोदय की इन पुस्तकों का विमोचन करना जो है यह आपका गौरव की बात है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन विश्व की सबसे व्यस्ततम नहर है? तो सबसे व्यस्त नहर जो होगा ये आपका कील नहर होगा, ठीक है। विश्व की सबसे व्यस्त नहर में कील नहर आएगा, ठीक है। कील नहर देखेंगे तो जर्मनी में स्थित है और उत्तरी सागर को बाल्टिक सागर के बीच में है जोड़ती है। पनामा नहर देखेंगे तो पनामा में है, ये कैरेबियन सागर जो कि अटलांटिक सागर का ही एक भाग है और प्रशांत महासागर को जोड़ने का काम करता है। उसके बाद आता है बेलेंट नहर जो कनाडा में स्थित में और ईरी को ओंटारियो से जोड़ने का काम करता है। ये दोनों क्या है, झील है और इसके बीच में ये जो जोड़ता है उसे हम बेलेंटन नहर कहते हैं। स्वेज नहर मिस्र में स्थित है, लाल सागर को भूमध्य सागर से जोड़ती है। ईरी नहर अमेरिका में स्थित है, ईरी को मिशिगन झील से जोड़ती है। सू नहर अमेरिका में स्थित है, सुपीरियर झील को हुरन झील से जोड़ती है और राइन नदी जो है यह आपका जर्मनी में स्थित है। नेक्स्ट आता है, यदि किसी स्प्रिंग के से धारा प्रवाहित कराई जाती है तो स्प्रिंग जो होता है यह आपका संकुचन संकुचित हो जाती है, तो यहाँ पर इसका आंसर बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस सुल्तान ने दीवान अमीर ए कोही नामक नया विभाग जो है उसका स्थापना किया? तो ये मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा किया गया था, दीवान ए अमीर ए कोही विभाग, ठीक है। अब कुछ विभाग देख लेते हैं और इसका कार्य देख लीजिएगा। तो जैसे दीवान ए अमीर कोही विभाग मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा स्थापना किया गया और इसका कार्य था कृषि विभाग से संबंधित इसका कार्य था।
दीवान बंदगान देखेंगे तो फिरोज शाह तुगलक के द्वारा इसका स्थापना किया गया और दास विभाग जो था एक तरह का, इसका ही नाम रखा गया था दीवान बंदगान। नेक्स्ट आता है दीवान खैरात, फिरोज शाह तुगलक के द्वारा किया गया और ये दान विभाग था। दीवान इस्तिका फिरोज शाह तुगलक के द्वारा पेंशन विभाग था। हश्म एक कल्ब इल्तुतमिश के द्वारा केंद्रीय सेना था। हश्म अतरक इल्तुतमिश के द्वारा सामंत और प्रांतपातियों की सेना था। दीवान अर्ज देखेंगे तो ये बलबन के द्वारा स्थापना किया गया और यह एक तरह का सैन्य विभाग था। सिकंदर ने एक संस्कृत में आयुर्वेद ग्रंथ का फारसी में फरंग है सिकंदरी के नाम से अनुवाद एवं गान विद्या के श्रेष्ठ ग्रंथ लज्जत सिकंदर शाही की रचना करवाई थी। नेक्स्ट मैथ का क्वेश्चन है, इसको सोल्व करेंगे तो इसका आंसर तीन आएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं जानवरों के संग्रहित होने वाले प्राकृतिक बहुलक ग्लाइकोजन है, तो क्या है? एक तरह का पॉलीसेकेराइड है ये एक तरह का। जानवरों में संग्रहित होने वाले प्राकृतिक बहुलक जो होता है ग्लाइकोजन, ये पॉलीसेकेराइड की उदाहरण है। पॉलीसेकेराइड जो होता है मोनोसेकेराइड के कई अणुओं के मिलने के लंबी श्रृंखला वाली अघुलनशील पॉलीसेकेराइड का निर्माण होता है, जिसे हम जैसे स्टार्च हो गया, ग्लाइकोजन हो गया, सेलुलोज हो गया और काइटिन हो गया। स्रोत देखेंगे तो कार्बोहाइड्रेट सभी प्रकार के अनाज जैसे गेहूं, मक्का, चावल, बाजरा, जौ, शक्कर, गुड़, शहद, सूखे फल, अंजीर, पके फल, शकरकंद आदि में जो है ये पाया जाता है। उसके बाद जो आता है डाइसेकेराइड। दो समान या विभिन्न मोनोसेकेराइड अणुओं के संयोग से डाइसेकेराइड बनता है। जैसे देखेंगे तो माल्टोज, माल्टोज जो है दो से बनता है, तो एक ग्लूकोज से और ग्लूकोज, जब दो ग्लूकोज मिल जाता है तो माल्टोज का निर्माण होता है। वहीं से देखेंगे तो ग्लूकोज और फ्रुक्टोज मिलते हैं तो ये आपका सुक्रोज हो जाता है। वहीं लैक्टोज देखेंगे तो ग्लूकोज और गैलेक्टोज जब मिलता है तो लैक्टोज का निर्माण होता है। ये सभी मीठे एवं जल में घुलनशील होते हैं। कौन सा? डाइसेकेराइड। माल्टोज अंकुरित बीज, सुक्रोज गन्ना एवं लैक्टोज दूध शर्करा होती है। लैक्टोज होता है सर्वाधिक मात्रा में जो है माता के दूध में ये पाया जाता है। उसके बाद जो आता है मोनोसेकेराइड। मोनोसेकेराइड देखेंगे तो यह कार्बोहाइड्रेट की सबसे सरल अवस्था है, जैसे ग्लूकोज, गैलेक्टोज, फ्रुक्टोज। यह मीठे फल एवं शहद में होती है। ये रंगहीन, घुलनशील तथा मीठे होते हैं, इसीलिए इसे शर्करा भी कहा जाता है। इसके बाद जो आता है ट्राइसेकेराइड आता है, ठीक है। ये कार्बोहाइड्रेट जिनके जल अपघटन के से तीन मोनोसेकेराइड बनते हैं उन्हें ट्राइसेकेराइड भी कहते हैं। अड़सठ नंबर क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा लक्षण जो है प्राथमिक समूह का है? तो ये आपका घनिष्ठ एवं आमने सामने का मेल मिलाप हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन आता है सूची वन को सूची टू से मिलाने के लिए सूची वन में दिया है और दूसरे तरफ इसका अनुच्छेद संबंधित में दिया है, तो ये देखना है। तो ग्राम पंचायतों का संगठन देखेंगे तो ये नीति निदेशक तत्व में अनुच्छेद चालीस में इसका चर्चा किया गया है, तो एक का जो हो जाएगा ये आपका तीन हो जाएगा। दो में जाएंगे समान नागरिक संहिता, ये भी नीति निदेशक तत्व से है, तो समान नीति संहिता जो होता है ये आपका अनुच्छेद चौवालीस में दिया गया है समान सिविल संहिता बारे में। कृषि और पशुपालन, कृषि और पशुपालन की चर्चा हमारे अनुच्छेद का अड़तालीस में है और न्यायपालिका व कार्यपालिका का पृथक्करण यह अनुच्छेद पचास में कहा गया है। तो इस तरह से इसका आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट आता है व्यापार एवं प्रशुल्क पर समझौता की स्थापना कहाँ हुई थी? तो ये जो हुआ था जिनेवा में हुआ था, ठीक है। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद से ही राष्ट्रों के मिलकर अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के प्रसार करने का प्रयास किया गया। उन्नीस सौ सैंतालीस में जेनेवा में तेईस देशों का प्रशुल्क और व्यापारिक संबंधित समझौता का हस्ताक्षर किया गया। इसी समझौते पर जो है गेट नामक गेट नाम से भी जाना जाता है, जो जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस में लागू हो गया था। प्रारंभिक गेट की स्थापना एक अस्थायी प्रबंध के रूप में की गई थी, किंतु कालांतर में जो है यह एक अस्थायी समझौता बन गया। गेट का मुख्यालय जेनेवा में है। इसका मुख्य उद्देश्य जो होता है देशों के बीच संरक्षणात्मक प्रतिबंधों को कम करना। गेट का ही जो नाम है ना, ये देखिएगा, जो गेट के बाद में ही डब्ल्यू टी ओ में गेट के उरुग्वे दौर चक्र के परिणाम स्वरूप गेट के स्थान पर डब्ल्यू टी ओ की स्थापना हो गया था, ठीक है, ये चीज़ याद रखिएगा। नेक्स्ट आता है इकहत्तर नंबर देखेंगे, भारत द्वारा सी एम एस जीरो एक नामक संचार सैटेलाइट छोड़ा गया है, यह किसका जो है प्रतिस्थापन है? तो ये देखेंगे तो जी सेट बारह का प्रतिस्थापन है। इसके बारे में पढ़ लेते हैं। भारत द्वारा जी एम सी सैटेलाइट छोड़ा गया था जिसे जी सेट बारह का प्रतिस्थापन है। जी सेट भारत बारह जो है भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन द्वारा विकसित किया गया है। इसका प्रक्षेपण पच्चीस दिसंबर दो हज़ार तेरह को सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से हुआ था। नेक्स्ट आता है दो हज़ार इक्कीस का शांति के नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया? तो ये दिया गया था उस समय में मारिया रेसा और डिमिट्री मुरातेव को। तो ये आपको याद नहीं रखना है क्योंकि ये क्वेश्चन नहीं आने वाला है। अब दो हज़ार बाईस में जो दिया गया था इसको याद रखना है। तो शांति के क्षेत्र में जो है तीन जगह को दिया गया था, रूस के लिए, यूक्रेन का और एक बेलारूस के रहने वाली थी उसको दिया गया था, ठीक है। नेक्स्ट आता है तिहत्तरवां क्वेश्चन, वेबर के अनुसार सामाजिक विज्ञान का पूर्ण उद्देश्य सामाजिक क्रिया की क्या है? व्याख्यात्मक सोच का विकास करना। तो यहाँ पे इसका क्या आंसर हो जाएगा? व्याख्यात्मक हो जाएगा। देखिए मैक्स वेबर सामाजिक क्रिया जो है इसके द्वारा दिया गया था। मैक्स वेबर एक जर्मनी समाजशास्त्री थे। उनके कार्यों में धर्म और पूंजीपति का उदय, आदर्श प्रकार, आदर्श नौकरीशाही एवं नौकरीशाही के कार्य पद्धति, सत्ता शक्ति आदि शामिल हैं। मैक्स वेबर दुर्खिम के समकालीन थे। वेबर मार्क्स के विचारों से प्रभावित थे, किंतु अनेक बिंदुओं पर वह मार्क्स से असहमत भी थे।
नेक्स्ट देखते हैं, कार्ल मार्क्स के अनुसार सामाजिक परिस्थिति और घटनाओं में परिवर्तन आर्थिक परिस्थिति में परिवर्तन से आता है, जबकि वेबर ने इसका विरोध किया था। यह बता बताने का प्रयास किया कि किसी प्रकार धर्म सामाजिक परिवर्तन विशेषकर आर्थिक परिवर्तन का मुख्य कारण है। नेक्स्ट चौहत्तर नंबर क्वेश्चन देखते हैं, भारत का मानक समय रेखा कहाँ से नहीं गुजरती है? तो इसमें से बताना है एक राज्य से नहीं गुजरती है, वो राज्य आपका तेलंगाना हो गया। उत्तर प्रदेश, उड़ीसा और छत्तीसगढ़ से गुजरती है, जो कि क्या होती है, साढ़े बिरासी डिग्री रेखा हो जाती है। देखेंगे तो भारतीय मानक समय तेलंगाना से नहीं गुजरती है। भारतीय मानक समय इलाहाबाद के निकट मिर्जापुर नैनी से गुजरने वाले साढ़े बिरासी डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा माना गया है, जो ग्रीनविच से साढ़े पाँच घंटा आगे है। हम जानते हैं एक डिग्री बराबर जो होता है ये आपका चार मिनट होता है, ठीक है। तो इससे हम ये निकाल सकते हैं साढ़े बिरासी डिग्री का जब मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आपका साढ़े पाँच घंटा हो जाएगा। और पांच राज्य में उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश से गुजरती है। तो प्रदेश वाला तीन याद रखिएगा, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और आंध्र प्रदेश, और दो अलग से याद रखिएगा छत्तीसगढ़ और उड़ीसा। इस जो पांच राज्य से होकर साढ़े बिरासी डिग्री रेखा गुजरती है। अब सूची वन को सूची टू से मिलाने के लिए एक तरफ चक्रवात दिया है और दूसरे तरफ उसका जो है कंट्री दिया है। तो बिली बिली ऑस्ट्रेलिया में बिली बिली आती है। हरिकेन देखेंगे तो यूएसए में हरिकेन आता है, और टाइफून जो है ये आपका चीन में आता है। तो इस तरह से इसका आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट देखेंगे कौन सी सुमेलित नहीं है, तो काली मिट्टी जो है महाराष्ट्र में ये पाया ही जाता है, ये जानते हैं। काली मिट्टी को कपासी मिट्टी के नाम से भी जाना जाता है, ये तो पाया जाता है। लेटराइट मृदा तमिलनाडु में ये भी पाया जाता है, जबकि पीट देखेंगे गुजरात में ये यहाँ पे पीट मिट्टी नहीं पाया जाता है, ठीक है। उसके बाद देखेंगे जलोढ़ मृदा उत्तर प्रदेश में ये पाया जाता है, तो इसका आंसर सी हो जाएगा। देखिएगा तो मिट्टी के अध्ययनों के लिए मृदा विज्ञान या पेडोलॉजी कहते हैं। भारतीय कृषि अनुसंधान ने उन्नीस सौ छियासी में देश के आठ प्रमुख तथा सत्ताईस गौण प्रकार के मिट्टियों का पहचान किया। प्रमुख आठ प्रकार के मिट्टी उल्लेखित में देखेंगे तो जलोढ़ होगा, लाल मिट्टी, काली मिट्टी, लेटेराइट, मरुस्थलीय, पर्वतीय, पीट व दलदली और लवणीय एवं क्षारीय मिट्टी होगा। नेक्स्ट आता है जलीय मिट्टी में विशाल मैदान पंजाब से असम तक के नर्मदा, ताप्ती, महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी घाटियों एवं केरल के तटवर्ती भागों में लगभग पंद्रह लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में देश के तैंतालीस पॉइंट चार प्रतिशत भू क्षेत्र विस्तृत है। इन मिट्टियों के परिक्षेयिकी का उच्च भूमि भूमियों में अपरिपक्व तथा निम्न भूमि का परिपक्व है। इसमें मिट्टी के बारे में सारा दिया हुआ है। देखिए काली मिट्टी को हम रेगुर मिट्टी कहते हैं, इसे चेरनोजम मिट्टी भी कहा जाता है, इसे कपासी मिट्टी के नाम से भी जाना जाता है। और इसमें जो है नाइट्रोजन, फास्फोरस, देखिए नाइट्रोजन, फास्फोरस, इस चीज़ का जो कमी है ना, आपको भारत में जो भी मिट्टी होगा वो लगभग सभी में ही नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास, तीन वो चीज़ है ना, इस तीनों चीज़ का कमी भारत के लगभग सभी मिट्टी में पाया जाता है। तो ये चीज़ आपको सब मिट्टी में कॉमन मिलेगा। यही यहाँ पर डिस्कशन में दिया गया है। लेटेराइट मिट्टी देखिएगा, इसमें भी देखिए नाइट्रोजन, पोटास, चूना, जैविक की कमी पाया जाता है। तो ये चीज़ सब आप याद रखिएगा।
पीट और दलदली मिट्टी में, इसमें भी यही देखिएगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन देखेंगे तो हायाबुसा टू मिशन किस अंतरिक्ष एजेंसी का मिशन है? तो ये आपका जाक्सा का है, ठीक है। जाक्सा जो होता है एक जापान का सरकारी अंतरिक्ष संस्था है, कौन? जाक्सा। इसरो भारतीय अंतरिक्ष संगठन भारत का राष्ट्रीय अंतरिक्ष संस्थान है, जिसका मुख्यालय देखेंगे बेंगलुरु में है। नासा अमेरिका का अंतरिक्ष संस्थान है, जिसका मुख्यालय वाशिंगटन डीसी है। और कभी-कभी आ जाता है ये किस नदी के किनारे है, तो पोटोमैक नदी किनारे, ठीक है, पोटोमैक नदी किनारे वाशिंगटन डीसी है। उसके बाद आएगा लंसा, यह भारतीय राष्ट्रीय विज्ञान अकादमी नई दिल्ली में स्थित है। नेक्स्ट आता है महिला के लिए शॉर्ट पुट का वजन कितना होगा, तो ये जो होता है चार के जी होता है, ठीक है, ये चीज यहाँ दिया है। नेक्स्ट आता है जिमेक्स संयुक्त नौ सेना अभ्यास किसके साथ किया जाता है, तो भारत और देखिए यहाँ पर जे से याद रखिएगा जापान और आई से याद रखिएगा इंडिया। तो जिमेक्स किससे हो गया, भारत और भारत, भारत हो गया और ये जापान, भारत और जापान के बीच में जिमेक्स हो गया। यही देखते हैं अजय वारियर भारत और यूके के बीच में होता है। सिम्बेक्स देखेंगे तो एस से सिंगापुर, आई से इंडिया, यानी भारत और सिंगापुर में हैंड और हैंड याद रखें, हैंड इन हैंड भारत चीन के बीच में, मित्र शक्ति भारत श्रीलंका के बीच में, युद्ध अभ्यास भारत अमेरिका के बीच में, समुद्र शक्ति जो होता है यह आपका भारत और इंडोनेशिया के बीच में जो होता है समुद्र शक्ति होता है। नेक्स्ट अस्सी नंबर क्वेश्चन देखते हैं, निवल निवेश प्राप्त करने हेतु सकल निवेश में क्या घटाया जाता है, तो ये आपका मूल ह्रास जो है इसको हटाया जाता है। ये देखिए यही आता है ये फार्मूला, ये फार्मूला आप इंपॉर्टेंट है, ये याद रखिएगा बाद में कि वही चीज़ का उतना ऊपर डिस्कशन दिया गया था। तो निवल निवेश बराबर जो होता है सकल निवेश माइनस मूल ह्रास, ठीक है, तो ये घटाएंगे तो निवल निवेश आ जाएगा। अब प्रत्यक्ष कर आता है दो, एक अप्रत्यक्ष कर, तो प्रत्यक्ष कर में कौन कौन प्रत्यक्ष कर में आता है ये याद रखिएगा। आयकर आता है, निगम कर आता है, उपहार कर, भूमि भवन कर, व्यय कर, संपत्ति कर, पूंजी लाभ कर, लाभांश कर, ब्याज कर, प्रतिभूति व्यवहार कर, ये जो है प्रत्यक्ष कर का उदाहरण है। वहीं अप्रत्यक्ष कर में देखेंगे तो केंद्र सरकार द्वारा अप्रत्यक्ष में सीमा शुल्क, केंद्रीय उत्पाद शुल्क, बिक्री कर, सेवा कर, स्टाम्प कर, वाहनों पर कर, वेट, जीएसटी। ये जीएसटी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा, जो अप्रत्यक्ष कर का उदाहरण है। इक्यासी नंबर क्वेश्चन देखेंगे तो निम्न में से क्या पूंजी व प्राप्त नहीं है, तो पूंजी व प्रवाह प्रवाह नहीं है तो इसमें से कौन नहीं है, तो ऋणों का भुगतान हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बिरासी नंबर, खाद्य श्रृंखलाओं के इंटरलॉकिंग पैटर्न को क्या कहा जाता है, तो ये जो कहा जाता है खाद्य जाल कहा जाता है। नेक्स्ट देखेंगे पारिस्थितिकी तंत्र में खाद्य जाल से क्या मतलब है। भोजन की दृष्टि से खाद्य श्रृंखला के उत्पादन में पौधे, उपभोक्ता में जंतु, अपघट में कवक एवं जीवाणु के बीच घनिष्ठ संबंध होता है। प्राकृतिक में खाद्य श्रृंखला एक ऐसी सीधी कड़ी के रूप में नहीं होती है। एक पारिस्थितिकी तंत्र के सभी खाद्य श्रृंखलाएं कहीं न कहीं आपस में सम्मिलित होती है, अर्थात एक खाद्य श्रृंखला के जीवधारियों का संबंध दूसरे खाद्य श्रृंखलाओं के जीवधारियों से होता है। इस प्रकार अनेक खाद्य श्रृंखलाओं के पारस्परिक संबंध को खाद्य जाल या फूड वेब कहते हैं। खाद्य श्रृंखला देखेंगे तो किसी पारिस्थितिकी तंत्र के खाद्य श्रृंखला विभिन्न प्रकार के जीवधारियों का वह क्रम है जिससे जीवधारी भोज एवं भजक भजक के रूप में संबंधित रहते हैं और इनसे होकर खाद्य ऊर्जा का प्रवाह एक ही दिशा में होता है। नेक्स्ट आता है फीफा वर्ल्ड कप 2022 का आयोजन किया गया। ये आपको हाल ही में कतर में किया गया था 2022 में। दो बाईस का फीफा वर्ल्ड कप जो है 2022 में कतर में हुआ था। बाईसवां जो था उसका सीरीज भी ठीक है, ये याद रखिएगा। फीफा अंडर सेवेंटी पुरुष हॉकी कप जो है ये आपका 2023 पेरू में, फीफा महिला विश्व कप 2023 ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड में, बाईसवां फीफा फुटबॉल विश्व कप 2026 होगा कनाडा, मैक्सिको और अमेरिका में। हॉकी पंद्रहवां पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 में भारत में होगा। पंद्रहवां महिला हॉकी विश्व कप देखेंगे तो ये आपका 2022 में स्पेन और नीदरलैंड्स में। क्रिकेट जो देखेंगे तेरहवां पुरुष आईसीसी क्रिकेट विश्व कप 2023 में भारत में होगा। बारहवां महिला आईसीसी एक दिवसीय क्रिकेट विश्व कप जो होगा 2022 में न्यूजीलैंड में। वहीं आठवां देखेंगे तो आईसीसी महिला टी ट्वेंटी विश्व कप 2023 दक्षिण अफ्रीका में, टी ट्वेंटी विश्व कप 2026 भारत में। राष्ट्रीय खेल देखेंगे तो छत्तीसवां राष्ट्रीय खेल गुजरात में, सैंतीसवां राष्ट्रीय खेल गोवा में, चौथा खेलो इंडिया यूथ गेम्स जो होगा हरियाणा में। नेक्स्ट आता है आईबा पुरुष बॉक्सिंग चैंपियन 2023 उज्बेकिस्तान में, विश्व बैडमिंटन चैंपियन भारत में, चौदहवां दक्षिण एशियाई खेल 2023 जो पाकिस्तान में होगा, बाईसवां राष्ट्रीय मंडल खेल 2022 में बर्मिंघम ब्रिटेन में। वहीं देखेंगे तैंतीसवां ग्रीष्मकालीन ओलंपिक 2024 में होगा पेरिस फ्रांस में, चौंतीसवां ग्रीष्मकालीन ओलंपिक 2028 में लॉस एंजलिस अमेरिका में, चौबीसवां शीतकालीन ओलंपिक खेल 2022 बीजिंग और चीन में होगा। वहीं उन्नीसवां एशियाई खेल 2023 में चीन में होगा, बीसवां एशियाई खेल 2026 जापान में होगा, इक्कीसवां एशियाई खेल 2030 दोहा और कतर में होगा। नेक्स्ट देखेंगे चौरासी नंबर क्वेश्चन, सामाजिक मूल्यों को आत्मसात करने की प्रक्रिया को कहते हैं तो क्या कहते हैं? समाजीकरण कहते हैं। तो यहाँ पे इसका आंसर जो है क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। आधुनिकीकरण देख लेते हैं। आधुनिकीकरण विचारों को आत्मसात करने की प्रक्रिया को आधुनिकीकरण कहते हैं। समाजीकरण, सामाजिकीकरण वह प्रक्रिया है जिसके माध्यम से मनुष्य समाज विभिन्न व्यवहार, रीति रिवाजों, गतिविधियां इत्यादि सीखते हैं, उसे आत्मसात करते हैं। नेक्स्ट आता है पश्चिमीकरण। देखेंगे तो पश्चिमीकरण की प्रक्रिया के द्वारा भारत में पश्चिमी संस्कृति को प्रसार किया गया। यह एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके कारण किसी गैर पश्चिमी सामाजिक संस्थाओं, ज्ञान, विश्वास, मूल्य में परिवर्तन स्वाभाविक हो जाता है। धर्मनिरपेक्षता देखेंगे तो धर्मनिरपेक्ष का अर्थ होता है कि किसी राज्य राजनीति या किसी गैर धार्मिक मामले में धर्म को दूर रखे तथा सरकार जो है धर्म के आधार पर किसी से भी कोई भेदभाव न करे। पचासी नंबर क्वेश्चन देखते हैं, किसी राज्य में विधान परिषद का सृजन अथवा समाप्ति की जा सकती है। तो ये जो किया जा सकता है यह आपका राज्य विधानसभा के तत्संबंधी संकल्प को पारित कर संसद के द्वारा किया जा सकता है।
जो कि अनुच्छेद ये आपका किसके तहत एक सौ उनहत्तर के तहत इसका चर्चा किया गया है। निम्नलिखित में से कौन सा धातु हमारे बॉडी में ब्लड को थक्का जमाने के लिए उत्तरदायी होता है? तो ये आप देखेंगे तो कैल्शियम जो है ये उत्तरदायी होता है, तो इसका आंसर डी लगाइएगा। यह शरीर के लिए आवश्यक तत्व है। इसका प्रमुख कार्य देखेंगे तो अस्थियों एवं दांतों का निर्माण करना, हृदय की धड़कन को संचालित करना, यह रक्त के जमने में सहायता करता है, यह एंजाइम के स्रावित होने में जो है सहायता करते हैं, यह नाड़ियों को स्वस्थ बनाते हैं। फाइब्रिनोजन नामक प्रोटीन का उत्पादन यकृत से ही होता है जो रक्त का थक्का बनाने में मदद करता है। हिपेरिन देखेंगे तो हिपेरिन नामक पॉलीसेकेराइड का उत्पादन यकृत करता है जो शरीर के अंदर रक्त को जमाने में जमने से जो है रोकता है। सोडियम 24 देखेंगे तो रक्त के थक्के का पता लगाने में सहायता होता है किसका? 24 सोडियम 24 का। सोडियम रक्तदाब नियंत्रण करने में सहायता होता है तथा जल का संतुलन बनाए रखता है। कॉपर देखेंगे यह हीमोग्लोबिन तथा अस्थियों के निर्माण एवं इलेक्ट्रॉन संवहन के रूप में कार्य करता है। रंगा या टीन का एक रासायनिक तत्व होता है। टीन का लैटिन नाम जो देखेंगे स्टेनम है, जिस इसका रासायनिक प्रतिक्रिया एसन किया जाता है। नेक्स्ट सतासी नंबर क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में सत्यशोधक समाज के संस्थापक कौन थे? तो ये आपका ज्योतिबा फुले जो था सत्यशोधक समाज का स्थापना किया था। ये आपको 24 सितंबर अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी को महाराष्ट्र के पुणे में ज्योतिराव गोविंदराव फुले द्वारा स्थापित किया गया एक सामाजिक सुधार समाज था। राजा राम मोहन के बारे में देख लें, इन्होंने 1815 में आत्मीय सभा एवं 1825 में वेदांत कॉलेज की स्थापना किया। भारतीय पुनर्जन्म का जनक जो है राजा राम मोहन राय को ही कहा जाता है। राजा राम मोहन राय को भारतीय पुनर्जागरण का पिता, भारतीय राष्ट्रवाद का पैगंबर, अतीत भविष्य के मध्य सेतु, भारतीय राष्ट्रवाद का जनक, आधुनिक भारत के पिता, प्रथम आधुनिक पुरुष, युगदूत कहा जाता है। मुगल बादशाह अकबर द्वितीय के द्वारा राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि दिया गया था। ब्रह्म समाज की स्थापना 1828 में कलकत्ता में किया गया था। आर्य समाज की स्थापना 1875 ईस्वी में मुंबई में दयाराम सरस्वती दयानंद सरस्वती के द्वारा किया गया था। महात्मा गांधी साबरमती आश्रम की स्थापना अहमदाबाद में जो है 1916 में किए थे और 1915 में ही ये वहाँ से दक्षिण अफ्रीका से लौट कर आए थे। कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा भारत का मानक यमोत्तर रेखा है? तो हम पछाड़ चुके हैं, साढ़े बिरासी डिग्री जो पूर्वी होता है ये इसका मानक रेखा है और इसी कारण जो है हम साढ़े पाँच घंटा आगे जो है किससे है, प्रधान यमोत्तर रेखा से साढ़े पाँच घंटा आगे हैं। नेक्स्ट आता है नवासी नंबर क्वेश्चन, जहरीले पदार्थ जो हरे आलू में पाया जाता है वह है, तो ये कौन सा होता है? सोलह नाइन होता है। यहाँ पे इसका आंसर डी हो जाएगा। जहरीले पदार्थ हरे आलू में पाया जाता है सोलह नाइन कहते हैं। अरगट के कैलीविसेट फूसीफार्मिस देखेंगे नामक अवस्था में पेरिफेरल ग्रैन उत्पन्न हो जाता है। इसकी विषाक्तता से उल्टी चक्कर आने लगते हैं और क्रोनिकल रोग उत्पन्न हो जाता है। ट्रिप्सिन अवरोधक एक प्रोटीन है और एक प्रकार का सेटिन प्रोटीन अवरोधक है।
नेक्स्ट देखते हैं नब्बे नंबर क्वेश्चन, अमीर खुसरो का जन्मस्थली तथा तूते हिंद के नाम से जाना जाता है वो है, तो ये कहाँ है? तो पटियाली है, और कहीं कहीं इसका रहेगा तो एटा भी रहेगा, ठीक है, एटा रहेगा या पटियाली रहेगा, तो ये याद रखिएगा। नेक्स्ट देखिएगा अमीर खुसरो के बारे में, जन्म उसका बारह सौ तिरपन ईस्वी में एटा जिला उत्तर प्रदेश के पटियाली नामक स्थान पे हुआ था। यहाँ आ गया एटा जिला, एटा जिला है और पटियाली नामक स्थान है, यानी गांव है पटियाली, ठीक है। वास्तविक नाम देखेंगे तो मोहम्मद अब्दुल हसन या मुद्दीन था। भारत आए थे नसीरुद्दीन मोहम्मद के समय में और उपाधि था तोताई हिंद यानी संगीतज्ञ के रूप में तुर्क उल्ला औलिया के द्वारा दिया गया और अमीर ये आपको जलालुद्दीन खिलजी ने दिया था। इसने आठ सुल्तानों का कार्यकाल देखा था। आविष्कार में देखेंगे तो उर्दू, खड़ी बोली, सितार और कव्वाली का जनक कहा गया है। साहित्य में इसका जो है आपका किरान उस सादेन जो कि बारह सौ नवासी में इसे हिंदी में दो सितार का मिलन बताया है। मिफ्ताह उल फुतू आसिका नूर नूह जो है सिपहार, ये भारत की प्रशंसा है। और एक तुगलकनामा। अन्य ग्रंथों में देखेंगे तो नाज उल फुतू, तारीख है दिल्ली, फतनामा, उसके बाद खमसा ए पंचगज है जो कि किसके द्वारा? अमीर खुसरो के द्वारा। नेक्स्ट देखते हैं इक्यानवे नंबर क्वेश्चन है, चक्राकार प्रवाह के आरेख के अनुसार उत्पादों के कारकों के बाजार में क्या होता है? तो परिवार खरीदार होते हैं, वह फर्म जो है विक्रेता होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, डेविस कप किससे संबंधित है? तो डेविस कप जो होता है ये आपका टेनिस से संबंधित है, तो इसका आंसर ए हो जाएगा। डेविस कप लॉन टेनिस देखेंगे तो कप में Davis, Hopman, Australia Open, French Open, Wimbledon, US Open. Football से देखेंगे, फुटबॉल से हो जाएगा Rovers Cup, Santosh Trophy, Durand Cup, Subroto Cup, Nehru Gold Cup है। वहीं बास्केटबॉल से देखेंगे तो नेहरू कप और फेडरेशन कप जो होगा ये आपका बास्केटबॉल से हो जाएगा। चौरानवे तिरानवे नंबर क्वेश्चन देखते हैं, लोचदार मांग की स्थिति में कीमत में वृद्धि होने पर क्या होता है? तो कुल आगम जो होता है ये आपका घट जाता है। लोचदार मांग में देखेंगे जब वस्तु की मांग में परिवर्तन का अनुपात उसके मूल्य के परिवर्तन के बराबर होता है तब ऐसी वस्तु की मांग लोचदार मांग कहलाती है। चौरानवे नंबर देखेंगे तो क्या होता है जब बाहित मल का विसर्जन किसी अनुप्रवाह जल में किया जाता है तो ये आपको देखेंगे तो घुली ऑक्सीजन का गिरना होता है। नेक्स्ट देखेंगे जब वाहित मल का विसर्जन होता है तो अनुप्रवाह जल में किया जाता है तब जल में घुली ऑक्सीजन की जो है में कमी आ जाती है। वाहित मल देखेंगे तो वाहित मल घरों, उद्योग, अस्पतालों, कार्यालय और अन्य उपयोग के बाद प्रवाहित किए जाने वाले अपशिष्ट जल होते हैं। इसमें वर्षा जल भी सम्मिलित है जो तेज वर्षा के समय में गलियों से बहता है। सड़कों और छतों से बहकर आने वाले वर्षा जल अपने साथ हानिकारक पदार्थों को ले जाता है। वाहित मल द्रवित रूप में अवशिष्ट होते हैं। इसमें अधिकांश जल होता है जिसमें घुले हुए और निलंबन अपद्रव्यी होते हैं। नेक्स्ट देखेंगे मैथ का क्वेश्चन दिया है नहीं।
फिजिक्स के बारे में है, बोर के सिद्धांत के अनुसार परमाणु के त्रिज्या आर है, वह मुख्य क्वांटम संख्या एन है, तो संबंध, तो इनके बीच में क्या संबंध होगा, इसके संबंध में जो होगा आर समानुपाती एन स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। यही इसका सोल्यूशन दिया है, तो ये इतना इंपॉर्टेंट है नहीं। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन छियानवे नंबर क्वेश्चन देखिएगा, भारत में नवरात्रि पर्व पर मैकडोनाल्ड विशुद्ध निरामिष हो जाता है, तो उदाहरण है किसका, तो भू स्मरणीयकरण का। तो यहाँ पे इसका आंसर जो है डी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं सार्वभौमिकरण। सार्वभौमिकरण का हिंदी रूपांतरण है, इन शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग इंग्लैंड में किया गया था। वहाँ प्राथमिक शिक्षा का अनिवार्य एवं निःशुल्क करने का उद्देश्य शिक्षा के देश में निश्चित आयु के सभी बच्चों को सुलभ कराना था। इसी के लिए उन्हें यूनिवर्सलाइजेशन अर्थात सार्वभौमिकरण शब्द का प्रयोग किया गया है। वर्तमान में सार्वभौमिक क्षेत्र पर व्यापक भारतीय संविधान के अनुच्छेद 45 में निर्देश है कि राज्य, राज्य संविधान लागू होने के समय 10 वर्ष के भीतर 6 से 14 वर्ष के बच्चों की अनिवार्य निःशुल्क शिक्षा की व्यवस्था किया गया है। धर्मनिरपेक्षता देखते हैं तो धर्मनिरपेक्षता एक जटिल तथा गत्यात्मक अवधारणा है। इस अवधारणाओं को प्रयोग सर्वप्रथम यूरोप में किया गया था। यह एक ऐसी विचारधारा है जिसमें धर्म और धर्म से संबंधित विचारों को इहलोक संबंधी मामले के जानबूझकर दूर रखा जाता है, अर्थात तटस्थ रहना चाहता है। धर्मनिरपेक्ष राज्य द्वारा किसी विशेष धर्म के संरक्षण प्रदान करने से रोकती है। यही धर्मनिरपेक्ष जो है, धर्मनिरपेक्ष हमारे प्रस्तावना में चर्चा नहीं है, ठीक है, ये चीज़ याद रखिएगा। इसके जगह पर पंथ निरपेक्ष का चर्चा किया गया है। राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? तो ये 29 अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है। 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस, 29 जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस, 21 अगस्त को हरी मांडेका दिवस जो कि मलेशिया राष्ट्रीय दिवस है, 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस, 25 जनवरी को राष्ट्रीय मतदाता दिवस, 15 जनवरी को थल सेना दिवस, 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस, 22 मार्च को बिहार दिवस, 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस, 11 जुलाई को विश्व जनसंख्या दिवस, 14 सितंबर को देखेंगे तो हिंदी दिवस और 1 दिसंबर को विश्व एड्स दिवस। वहीं से 2 दिसंबर याद रखिएगा कंप्यूटर दिवस भी मनाया जाता है 2 दिसंबर को। 4 दिसंबर को भारतीय नौसेना दिवस और 10 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस मनाया जाता है। अंठानवे नंबर क्वेश्चन देखते हैं, विश्व का सबसे तेज धावक उसेन बोल्ट कौन सा देश से संबंधित है? तो ये आपको जमैका के रहने वाले हैं। उसेन बोल्ट जो धावक है ये जमैका के हैं। लुइस हैमिल्टन देखेंगे तो ये ब्रिटिश का है। वहीं टाइगर वुड्स गोल्फर जो है ये अमेरिका का है। Chris Gayle cricketer West Indies का है। नोवाक जोकोविच टेनिस के लिए है और ये सर्बिया के हैं। लियोनेल मेसी देखेंगे फुटबॉल का है, अर्जेंटीना का ये आने की संभावना है क्योंकि इसके द्वारा ही अभी फुटबॉल का वर्ल्ड कप जीता गया है। मोहम्मद रिजवान देखेंगे क्रिकेट, ये आपका पाकिस्तान का है। निन्यानवे नंबर क्वेश्चन कर रहा है पाश्चुरीकरण की धारणा प्रणाली के दौरान दूध को 30 मिनट तक गर्म किया जाता है, तो कितने डिग्री टेम्परेचर पे? तो ये आपका पैंसठ डिग्री टेम्परेचर पे 30 मिनट तक इसे गर्म किया जाता है। राष्ट्रीय दूध अनुसंधान संस्थान करनाल की ये आपका हरियाणा में स्थित है। सौ नंबर जो है मैथ का क्वेश्चन दिया गया है, तो ये देखेंगे तो इसका आंसर हो जाएगा आठ। तो इस तरह से हम सौ क्वेश्चन का ये सेट नंबर सेट नंबर जो था शायद नौ था, जिसका डिस्कशन करा दिए। नेक्स्ट आएगा, नेक्स्ट सेट दस जो आएगा ये आपको जल्दी अपलोड कर दिया गया जाएगा, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।